क्या मेरी आवाज आप लोगों तक आ रही है? Good morning, good morning, good morning, good afternoon and good evening. कब कौन कहां से कैसे देख रहा है जरा जल्दी से बता दो। कौन कौन लोग लाइव आ गए भाई, ज्वाइन कर लिए बताओ। आप लोगों से मिलना है, बात करना है, बहुत सारी चीजें करनी है, फटाफट फटाफट बता देना। आर we live, क्या मेरी आवाज आप लोगों तक आ रही है? Yes, come on, make some noise, how's the जोश गाइस एंड गर्ल्स। कुछ भी करने का लाइफ में जोश की कमी नहीं होने देने का, और जब लाइफ में जोश की कमी हो जाए तो जोशी को याद कर लेना, जोश आपके लाइफ में अपने आप आ जाएगा। Come on, good afternoon guys and girls, come on, make some noise. ओहो, ये टिंग टैंग टिंग टैंग चालू हो चुका है। बच्चे यहाँ पे कह रहे हैं कि सर हम भी है जोश में, बातें करो होश में। हेलो आर्यन, सतीश मौर्य, अमनदीप अरोरा, कार्तिक चौबे, सर्विका एंड हर्षिका, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का। क्या हाल है? कल आप लोग पूरी झेल नहीं पाए क्लास। हाँ, मैं देख रहा था एक दो बच्चे कम हो गए थे कल क्लास में, नहीं अच्छे खासे बच्चे कम हो गए थे, if I you know if I remember correctly. तो भैया बात क्या है? हाँ जी, बात क्या है? टेंशन आ गया था क्या? हाय निधि, हाय मुस्कान। तो बेटा I understand आप लोगों को CA Foundation में एक घंटे की क्लास देखने की आदत है, पर इसका मतलब ये नहीं कि उस आदत को बदलना ही नहीं है लाइफ में, ठीक है? उस आदत को बदलना पड़ेगा और आप लोगों को सुनो मेरी बात, थोड़ा ज्यादा ज्यादा बैठने की कोशिश करनी पड़ेगी। I know first it instance में it can get difficult, but यार मेरा ये मानना है ना कि एकदम से किसी को अगर आप उस सिचुएशन में छोड़ देते हो ना, तो उनके पास एडॉप्ट और एडेप्ट और पेरिश, ये दो ही ऑप्शंस होते हैं। यानी अगर मैं चाहूँ तो आपको ऐसे बोल सकता हूँ कि चलो पहले दिन हम एक घंटे की क्लास लेंगे, फिर 15 मिनट्स इंक्रीज करेंगे, फिर 15 मिनट्स इंक्रीज करके हम फिर फाइनली दो घंटे पे आएंगे। बट ये जो स्ट्रैटेजी है, इस स्ट्रैटेजी में हम अपनी वीकनेस को ही तो और बढ़ावा दे रहे हैं। Why not convert our weakness into our strength? Day one से ही दो घंटे की क्लास में बैठो, जब आपके पास ऑप्शन ही नहीं रहेगा तो आपको दो ही ऑप्शंस रहेंगे, अडेप्ट और perish. Either you will adapt to it, जो हम करने वाले हैं, मुझे पूरा भरोसा है आप लोगों पे, या आप पेरिश हो जाओगे कि भैया सीए कोर्स हमारे लिए नहीं है, चलो कुछ और देख लेते हैं। Why? Because things are going to get serious here on. ये फाउंडेशन नहीं है, ये इंटरमीडिएट है, और हर एक पल हर एक सेकेंड आपको आपकी मंजिल की ओर भागते रहना है, बिना थके बिना रुके। समझ में आ रहा है? इसलिए पूरे दो घंटे बैठेंगे हर दिन। तो चलिए दोस्तों, क्या बात है।
श्रीतम, हम लोगों ने जो बेस्ट हमारे एंड से पॉसिबल था कर लिया भैया, हमको भी अभी कुछ उसके ऊपर अपडेट्स मिल नहीं रहे हैं, तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कंसर्न डिपार्टमेंट से या टीम से बात करें, because we are not the persons who have any right और एनी ऑब्लिगेशन और any knowledge. To be very frank, वो वर्ड सबसे मतलब सही वर्ड मैं जो ढूंढ रहा था वो था knowledge. We don't have the knowledge to provide. Otherwise तो यार मैंने डे वन पे अगर मेरे बस में होता ना, अगर मेरे बस में होता, आप सभी लोग जानते हैं डे वन पे सब प्रॉब्लम हो गई होती सॉल्व। तो अभी जो है, है उसमें अपने को थोड़ा सा एडजस्ट करके करना पड़ेगा, बट I am sure आप लोग उसको एडजस्ट कर लोगे और आप लोग उसमें जीत के आओगे। बस वही है, जल्दी जल्दी हम लोग इसको चीजों को सॉल्व हो जाए ऐसी हम उम्मीद रखते हैं। ओके, दैट बीइंग सेड, चलिए आज की क्लास की करते हैं शुभारंभ। मेरा नाम है C Adarsh Joshi, I am chartered accountant by profession and professor by passion, और आप लोग देख रहे हैं Ekagrata CA यूट्यूब चैनल। इस यूट्यूब चैनल पे हम लोग लाइव आते हैं डेली बेसिस पे आपके लिए मई 24 के CA इंटर की क्लासेस लेकर, और इसी चैनल पे और भी अपकमिंग क्लासेस के बारे में धीरे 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 आपको पता चलने लग जाएगा। आ, बहुत सारी चीजें अभी यू नो हम लोग we are working out on all lot of plans, जिनके बारे में आपको शॉर्टली सब कुछ पता चल जाएगा। चलिए न्यू कोर्स के बारे में, बाकी सब चीजों के बारे में हमने ऑलरेडी कल बात करी थी। आज वक्त है हमारी पढ़ाई को एक स्टेप आगे लेकर जाने का। तो भाइयों बहनों, कल मैंने आपको types of companies based on liability बता दिया था, करेक्ट। आज हम चलेंगे थोड़ा आगे और बेस्ड ऑन मेंबर्स कौन से कौन से टाइप की कंपनी होती है और उनके बारे में क्या खास है ये हम जानेंगे। ये सारी चीजें आप ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हो, तो डरने की बात नहीं है। सबसे पहले बात करेंगे वन पर्सन कंपनी के बारे में, एक पुरुष कंपनी। <laughs> चलिए, so what you mean by one person company, आइए जानते हैं। सर वन पर्सन कंपनी के बारे में हम लोगों को अगर देखा जाए ना, मैं थोड़ा बेसिक्स आपको, ऑफकोर्स मैं आपको बताइए कि मैं एकदम बेसिक्स से आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, और इसका रीजन भी है, आप लोगों को वो भी पता है, इसका रीजन भी है। मैं आपको एकदम अच्छे से इस चीज के बारे में एक्सप्लेन करता हूं। अगर आप बिजनेस के बारे में सोचें तो there are limited you know business vehicles जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे सोल प्रोप्राइटरशिप, इसके अलावा you can open a partnership firm, उसके अलावा of course we have limited liability partnership. अब मैं आपको बता सकता हूँ बिकॉज फाउंडेशन में आपको पढ़ के आए हो। उसके अलावा हमारे पास होता है कंपनी। अब कंपनी में आपके पास होता है one person company, private company, public company, है ना। अब और बेस्ड ऑन दैट और भी बहुत सारे टाइप की कंपनीज होते हैं। अब इनकी खासियत और कुछ चीजों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले सोल प्रोप्राइटरशिप। सर यहां पर एक सिंगल पर्सन ही बिजनेस कर सकता है। रही बात पार्टनरशिप फर्म की, यहां पे टू और मोर लोग साथ में मिलकर काम कर सकते हैं। सर व्हाट अबाउट एलएलपी, बताइए एक सिंगल पर्सन एलएलपी खोल सकता है क्या? सर क्या बात कर रहे हो, सस्ता नशा करके आए हो सुबह सुबह। एक सिंगल पर्सन नहीं सर, टू और मोर पर्सन यहां पर भी लगेंगे।
ओके, जैसा आप कहे। और सर फिर बात करते हैं ओपीसी की। OPC is nothing but corporatisation of a sole proprietorship. OPC क्या है? ये सोल प्रोप्राइटरशिप के कॉर्पोरेटाइजेशन के लिए बना है एंड देयरफॉर यहां पर आप देखेंगे मिनिमम एंड मैक्सिमम भी वन होता है। Only one person can open a OPC. Private company की बात करें तो मैंने आपको बताया मिनिमम टू और मैक्सिमम आप लोगों को पता है टू हंड्रेड यहां पर मेंबर्स हो सकते हैं। वो हम देखेंगे, डेफिनेशन पढ़ेंगे, दो सौ में कौन आएगा कौन नहीं आएगा, जॉइंट होल्डर्स का क्या करेंगे, वो सब बात है। और पब्लिक में मिनिमम सेवन और मैक्सिमम अनलिमिटेड की प्रोविजंस हमने कर रखी है, ठीक है। तो बेसिकली यहां पर तो मिनिमम मैक्सिमम दोनों वन है। पार्टनरशिप फॉर्म में हमने फिफ्टी का लिमिट रखा है सेक्शन फोर सिक्स फोर लगाकर, है ना। और इसके रूल्स एक्चुअली सेक्शन बोलता है हंड्रेड अप टू हंड्रेड, लेकिन अगर आप रूल्स देखेंगे तो रूल्स में इसको फिफ्टी पे कैप किया हुआ है। एलएलपी की बात करें तो मैक्सिमम में कोई लिमिट नहीं है और ओपीसी के लिए मैक्सिमम वन लिमिट लगा के रखी है। सर सोल प्रोप्राइटरशिप में प्रॉब्लम क्या था ना, यहाँ पे आपकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है एंड देयरफॉर आपकी पर्सनल असेट्स भी अटैच कराई जा सकती है। सर पार्टनरशिप फर्म में भी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है और यहाँ पे भी आपकी पर्सनल असेट्स अटैच कराई जा सकती है, लेकिन एलएलपी में आपकी लाइबिलिटी लिमिटेड हो जाती है up to the value of agreed contribution, और यहां पर जब तक आप इस अमाउंट को पे कर रहे हो आपकी किसी भी तरह के पर्सनल असेट्स को हाथ नहीं लगाया जाता। वन पर्सन कंपनी के केस में देखना बहुत बड़ा चेंज आएगा, यहां पर भी लिमिटेड लाइबिलिटी का बेनिफिट आपको मिल जाता है। आप समझा मैं क्यों कह रहा हूं? OPC was invented to corporatize the sole proprietorship, यानी सोल प्रोप्राइटरशिप में जो बिजनेस कर रहे थे उन लोगों की लाइबिलिटी पे के ऊपर कोई लिमिट लगाए जाए, इसलिए बस यहां पर हमने देखा कि सोल प्रोप्राइटरशिप का ओपीसी में एक ऑप्शन उनको मिल गया, ताकि अगर लॉस हो भी तो लिमिटेड एक्सटेंट से लॉस हो। समझ में आ रहा है एवरीवन? कौन कौन है यूट्यूब पे? सुमित, सुष्मिता, विकास, शिवम, ऋषि, हिमांशी, मुस्कान, विकास, जानवी, अथर्व, समझ में आ रहा है बेटा? रितेश, अजीत, सत्यनारायण, फ्यूचर सीए, है ना, संजना बेटा, समझ में आ रहा है सभी को? अभी हमने बहुत कोई ऐसा बहुत खतरनाक कंसेप्ट पढ़ा ही नहीं है भाई, कंसेप्ट धीरे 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 आएगी। मैंने आपको कहा ना पहले दो चैप्टर्स में हम लोगों ने जो फाउंडेशन में पढ़ा है और जो हमारा जनरल नॉलेज है उसको हम पहले वैलिडेट करेंगे और उसके बाद थर्ड चैप्टर ऑनवर्ड्स हम चीजें नई नई चीजें सीखना स्टार्ट करेंगे। अब यहां पर ऑफकोर्स आपकी पर्सनल एसेट्स पे हाथ नहीं डाला जाता, और वैसे आप सभी लोग जानते हो कंपनी में एक बार आप आ गए ना सर तो कॉर्पोरेट विल थियरी का कंसेप्ट आप पे लग जाता है और कंपनी की लाइबिलिटी आपकी पर्सनल लाइबिलिटी नहीं होती। फॉर दैट मैटर एलएलपी के केस में भी कॉर्पोरेट विल लग जाता है और एलएलपी की लाइबिलिटी हमारे पार्टनर्स की पर्सनल लाइबिलिटी नहीं होती, until and unless partner does fraud. इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे एलएलपी के वक्त।
अब प्राइवेट कंपनी, सर यहां पर भी लाइबिलिटी लिमिटेड होगी और पब्लिक कंपनी में भी लिमिटेड होगी। अब आप कौन से टाइप की कंपनी बनाते हो उस पर भी डिपेंड करता है ना, लिमिटेड बाय शेयर्स है, लिमिटेड बाय गारंटी है, है ना, वो मैं आपको कल ऑलरेडी बता चुका हूं। और इस केस में भी आपकी पर्सनल एसेट्स पे हाथ नहीं डाला जाता। तो अब आप समझ रहे हो कि ओपीसी इन्वेंट करने का लॉजिक क्या था, सोल प्रोप्राइटरशिप्स को लिमिटेड लाइबिलिटी का बेनिफिट देना और उनकी पर्सनल एसेट्स को बचाना और लॉस के केस में उस सोल प्रोप्राइटर की जिंदगी तबाह और बर्बाद होने से बचाना। अब बात करते हैं वन पर्सन कंपनी के बारे में। सर वन पर्सन कंपनी, ये एक सिंगल मेंबर, सिंगल पर्सन इसमें मेंबर होता है, इट्स अ प्राइवेट कंपनी और उसके कुछ यूनिक फीचर्स होते हैं। वन पर्सन कंपनी अपने नाम के आगे वन पर्सन कंपनी या ओपीसी उनको लगाना अनिवार्य है। और OPC was recommended by J J Irani committee, ठीक है, good, good to know. Next है प्राइवेट कंपनीज। अब वो ओपीसी के बारे में हम और भी चीजें पढ़ेंगे यूनिट नंबर टू में, ठीक है, तो डरो मत, हम अभी बहुत कुछ पढ़ना हमको बाकी है। फिर चलते हैं सर प्राइवेट कंपनी। अब private company means a company having mini, such minimum paid up share capital as may be prescribed. What is the minimum paid up share capital prescribed? Nothing has been prescribed as such, ठीक है। तो private company means a company which restricts the right to transfer its shares. अब यहां पर सर मैटर थोड़ा सीरियस हो गया। कहते हैं we restrict the right to transfer the share. So say for example, if I have shares of a private company, will I be able to transfer those shares? Yes or no? If I have shares of private company, will I be able to transfer those shares? Yes or no? देख रहे हो जानवी मैडम, फंस गए, फंस गए बेटा, फंस गए। और सत्यनारायण सुबुद्धि फंस गए बेटा। और अभी जो लोग नो लिख रहे थे उन्होंने अपने हाथ रोक लिए कि ये क्या लोचा हो गया। अंजलि सिंह फंस गए बेटा। सर रेस्ट्रिक्ट करना यानी उसके ऊपर हम कुछ रोक टोक लगा रहे हैं, कंप्लीटली मना कर दिया है क्या? नहीं नहीं, if I will say that there are some restrictions for entering into this competition, इसका मतलब जो वो कंडीशंस कुछ रहेगी, जो लोग वो कंडीशन फुलफिल करते हैं केवल उन्हीं लोगों को कंपटीशन में एंटर करने दिया जाएगा, बाकियों को नहीं। इसका मतलब जब मैं वर्ड रेस्ट्रिक्ट यूज कर रहा हूं, इसका मतलब कंप्लीट स्टॉप या कंप्लीट प्रोहिबिशन नहीं है। There is a difference between the word restriction and prohibition. अब आप इसी क्लॉज का, क्लॉज 68 का जब पॉइंट नंबर सी पढ़ेंगे, सब क्लॉज सी पढ़ेंगे, तो वहां पर आपको दिखेगा, अरे कटे क्यों, कटे क्यों, कटे क्यों, क्लॉज नंबर सी, हाँ ये यहाँ पे थ्री आ गया है, तो बेटा इसको सी कर देना। हाँ मतलब आप लोग के पास अभी बुक नहीं है, ठीक है, मैं इसको एडिट कर दूंगा, ठीक है, यहाँ पर सी आएगा, वही मैं सोचा। अब यहां पर एक शब्द का इस्तेमाल हुआ है प्रोहिबिट्स, किसका हुआ है? Prohibits any invitation to the public to subscribe for any securities of the company. देखो इतना डिटेल में लॉ पढ़ाने वाला हूं मैं, एक एक वर्ड, एक एक चीज, एक एक कंसेप्ट के जड़ तक जाएंगे। क्यों? बिकॉज हमें एमसीक्यूज के लिए भी प्रिपेयर होना है और हमें एक्चुअली एक प्रोफेशनल बनना है, सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, तो learning and knowledge and wisdom point of view से ये क्लासेस हो रही है। अब जब मैं प्रोहिबिटिव वर्ड कर देता हूं तो इसका मतलब तो मना ही कर दिया ना, I prohibit you to enter into this competition. अब अगर if I prohibit you to enter, how will you enter? I have I have stopped you from entering. तो रेस्ट्रिक्शन और प्रोहिबिशन में डिफरेंस है। And therefore if a member of a private company, if a shareholder of a private company wants to sell his shares to someone else, he can do so by fulfilling the conditions given by the company. समझ में आया क्या? Absolutely correct Ajit, very good Krish, proud of you. Sir यानी आप समझ रहे हो इतने लेवल के आपको आंसर्स देने हैं, और ये जो बाकी बच्चे भी आंसर दे पा रहे हैं ना, आप इनको बोलो कि अपने दिल पे हाथ रख के बोले कि ये क्यों आंसर दे पा रहे हैं, बिकॉज CA Foundation में मैंने यही सवाल इन लोगों से पूछा था और आप ही की तरह इन लोगों ने भी नो नो का आंसर दिया था। वो तो ऐसा होता है ना कि आदमी एक गलती एक ही बार करता है, इस बार ये शाणे लोग हो गए, इनको पता था कि आदर्श सर क्या पूछेंगे। देखो कितने लोग हैं यहाँ पे जिन्होंने फाउंडेशन में इस सवाल का गलत जवाब दिया था और आज आके सही जवाब दे रहे हैं। भाई लर्निंग है ना, यही पावर है लर्निंग की, यही पावर है। चलो तो भाई ये आपने एक बता दिया कि restricts the right to transfer its shares and prohibits invitation to you know to the public to subscribe for any securities. जो सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है जिसके ऊपर एग्जाम में भी क्वेश्चन आता है, not only in foundation but also in intermediate, वो है point number B, clause number B, sub clause actually, limits the number of its members to 200। अगर आपने नोटिस किया तो मैंने यहां पर आप लोगों को लिखा है मैक्स 200। ये कहां से आया? तो ये सेक्शन 2 क्लॉज 68 के तहत लिखा है सब क्लॉज बी के अंदर that in a private company there can not be more than 200 members except in case of OPC. Sir OPC में 200 से ज्यादा चलेंगे फिर? अरे हौले, ओपीसी में मिनिमम भी 1 है और मैक्सिमम भी 1 है, एंड देयरफॉर ओपीसी को यहां से एग्जेम्प्ट किया है कि भैया आप नहीं जा सकते 200 मेंबर तक, आपका एक लौता आप अकेले ही मेंबर रहोगे। तो यस, 2 से 200 के रेंज में एक प्राइवेट कंपनी जितने चाहे उतने मेंबर्स रख सकते।
सर एक बात बताइए, अगर पति पत्नी और वो, वो अरे वो <laughs> अरे नहीं कुछ और गलत गलत सॉरी सॉरी, पति पत्नी है, उन्होंने वो वो कोई नहीं, उन्होंने अगर मिलके जॉइंटली शेयर्स लेके रखे हुए हैं तो क्या पति को अलग मेंबर और पत्नी को अलग मेंबर माना जाएगा? अगर कोई बाप बेटे शेयर्स मिलकर ले रहे हैं, दो कजिन भाई शेयर्स मिलकर ले रहे हैं, तो ऐसे केस में इन जॉइंट ओनर्स को क्या सेपरेट सेपरेट मेंबर गिना जाएगा while counting this limit of 200? The law says no. When the shares are held jointly by two or more persons, all of them together will be known as one single member. तो अगर आप 10 लोग मिलके भी एक कंपनी के शेयर्स परचेस करते हो, आप 10 के 10 को 10 अलग मेंबर नहीं गिना जाएगा for determining the limit of 200, you all will be jointly known as one single member. ठीक है सर, एक कंपनी अपने एम्प्लॉइज को अपने से जोड़ के रखने के लिए उन्हें शेयर्स इशू करती है। आपने सुना होगा एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान के बारे में, करेक्ट? तो उन लोगों का लॉजिक क्या होता है कि एम्प्लॉइज को शेयर्स दे दो ताकि वो हमारे कंपनी में टिके रहे और इसे अपनी कंपनी समझ के काम करे, ईमानदारी से काम करे और वो भी कमाए हम भी कमाएँ। अब प्रॉब्लम है कि कंपनी में भले ही आप मेंबर्स पे लिमिट रख दो, बट आप एम्प्लॉइज पे लिमिट नहीं रख सकते। There are big fat companies, private companies which have hundreds and hundreds of employees. For that matter, there can be thousands of employees in a private company. अब अगर आप 100-200 एम्प्लॉइज को अपने मेंबर बना देते हो, जस्ट इन केस अगर आप 100-200 एम्प्लॉइज को अपने शेयर्स इशू कर देते हो ताकि वो अपना कंपनी समझ के काम करे, क्या 100-200 एम्प्लॉइज को भी ये 200 के लिमिट में काउंट किया जाना चाहिए क्या? Sir, they are not members because they wanted to you know buy shares and invest in the company. They are members, they are made members so that they work aggressively and more passionately for the company. And therefore, any employee of the company who has received shares while in employment will not be counted in the limit of 200. Sir, ये लोग आगे जाके, आप एम्प्लॉय आया है तो एम्प्लॉय जाएगा भी, है ना? आगे जाके हो सकता है कोई कंपनी छोड़कर चला जाए, हो सकता है कोई रिटायर्ड हो जाए, होता है ना, एज हो गई रिटायर हो गया। तो सर अब क्या हम उनको गिन सकेंगे? उसके लिए भी लॉ कहता है कि अगर एक एम्प्लॉय है और उस एम्प्लॉय को आप शेयर्स दे रहे हो जब वो एम्प्लॉयमेंट में था तब, और उसके बाद समझो उसका एम्प्लॉयमेंट टर्मिनेट हो गया, खत्म हो गया, रिटायर हो गया, जिसने जॉब छोड़ दिया, आपने उसको जॉब से निकाल दिया, whatever happens, and he is not no more associated with the company, but he is still holding your shares.
You will still not count him in the limit of 200. अभी भी आप उन्हें 200 की लिमिट में काउंट नहीं करेंगे। मैं अच्छा हूं बेटा अंकित, आप कैसे हो? समझ में आया? ओके। तो sir what will happen, I am just I am just speculating, I have a question. मैंने कहा पूछो बेटा। सर समझो एक एम्प्लॉय है, हाँ सर समझो उनको हमने शेयर्स दिया, हाँ सर समझो वो हमें छोड़कर चला गया, हम्म, हाँ, और वो शेयर्स भी बेच देता है, हम्म, ठीक है समझ लो उसने शेयर्स बेच दिए, वैसे रेस्ट्रिक्शंस है ट्रांसफर पे, बट ट्रांसफर इम्पॉसिबल नहीं है, ये समझ लो उसने शेयर्स बेच दिए, और सर बाद में कुछ सालों बाद he again acquired shares of such private company. Can I now count him as a member and count him in the limit of 200? Yes और नो में जवाब देना जरा चैट में, यस और नो में जवाब देना चैट में। इधर आर्यन, सतीश, मृदुला, बेटा जवाब दो फटाफट। हाँ जी बोलिए। हाँ हाँ हम्म yes sir, now he will be counted in the limit of 200. So following shall not be included in the number of members. Person who are in employment of the company and person who having been formerly in the employment, यानी कि जो पहले employment में थे, were members of the company while in that employment and have continued to be the member even after the employment ceased. ठीक है, ये जो C है ना बेटा वो इसका है, इसके साथ मत पढ़ना, वो इसका है। जो ये थ्री गलती से लिख दिया, ये नॉर्मल नंबरिंग एरर है, माफ कर देना, ठीक है। मैं ठीक करते रहूंगा, ऐसी गलती अगर निकलती भी है यार, इतनी मैंने कोशिश करके मेहनत करके बुक बनवा रहे हैं, तो ऐसा है ना, थोड़ी बहुत चीज़ें आप भी इग्नोर कर देना या हमें इन्फॉर्म कर देना, हम उसको ठीक कर दिया करेंगे। चलिए, हम आपको उसके लिए एक ईमेल आईडी भी प्रोवाइड करने वाले हैं, जहां बुक के अंदर अगर आपको कोई भी मिसप्रिंट या ऐसी कोई मिस्टेक मिलती है आप उसे इमीडिएटली रिपोर्ट कर सकते हैं। चलिए, कर भला तो हो भला। नेक्स्ट, तो अब आप समझ में आ गया आपको। हम्म, एक क्वेश्चन इसका ऐसा आता है, कैसा तो बता रहा हूं ना, रुको ना, अवला काहे जाते हो बे, रुको जरा, रुको जरा, रुको, सबर करो, बोला ना धक्का मुक्की नहीं करने का। हाँ हाँ हाँ, चलो, ये तो कल आपने चार्ट बनाया होगा, मुझे उम्मीद है। और सर मैं, मेरी उम्मीद कभी खाली नहीं जाती। हाँ जी चलो, हाँ थोड़ा ध्यान देना। Say for example, in a company, promoters and directors, इनके पास से फॉर एग्जांपल 100, ये 100 मेंबर्स है। एक्चुअली प्रमोटर्स एंड डायरेक्टर्स नहीं लिखता, director need not be a share holder, promoters and relatives लिखता हूँ। इनके पास टोटल 100 मेंबर्स है, ठीक है। इसके अलावा हमारे कुछ एम्प्लॉयज़ थे, उन्हें हमने 120 एम्प्लॉयज़ थे, 125 एम्प्लॉयज़ थे, उन्हें भी हमने शेयर्स इशू किए। हमारे कुछ एक्स एम्प्लॉयज़ थे, ठीक है, इनको शेयर्स हमने अलॉट किए थे, shares were allotted while they were members, ठीक है, ये कुछ 75 थे। Then there were some ex employees, कैलसी ले ले बेटा, हम्म, who acquired shares after cessation of employment. If example again 100, एक काम करता हूँ, रुको जरा, सब्र करो, गलती हो जाती है, 50 करता हूँ। And then there were other members, कितने, तो 88। ओके, ये फादर एंड सन है, होल्डिंग शेयर्स जॉइंटली। ये 88 जो मेंबर्स है ये बाप बेटे हैं जिन्होंने जॉइंटली शेयर्स होल्ड करके रखा हुआ है, समझे सबको? तो 350, 433, देखो वाला कितना आता है, ये टोटल बताओ कितना आता है, 438 कितना होता है देखो। यस यस, आ, सब भाई अनस भाई करेंगे हम लोग, बहुत सारी चीज़ें हम प्लान आउट कर रहे हैं, तो डोंट वरी, हम लोग इसके लिए बहुत जल्द वीडियोस लेकर आएंगे, you need not worry about that, है ना। हाँ, 438, 438 आता ना। अब मुझे बताइए, क्या ये कंपनी ने प्राइवेट कंपनी के लॉ को ब्रेक किया है, सेक्शन 2 क्लॉज 68 को?
हाँ जी, क्या इन्होंने लॉ ब्रेक किया है? सर अभी अभी बता देते हैं आपको। सर प्रमोटर्स के अगर आंसर की बात करूं, प्रमोटर्स के 100 तो काउंट किए जाएंगे, employees and ex employees are not, not counted while calculating the limit of 200. Ex employees who acquired share after cessation of employment, yes, they will be count, counted in the same. And ये 88 father and sons है जिन्होंने jointly share hold करा है, यानी कि इन टोटल ये 44 जॉइंट ओनर्स हो गए। तो joint owners are treated as one single owner, तो यहाँ पे 44 का आंकड़ा आएगा। And therefore the total number of members as per law, as per clause 68 of section 2 is 194, which is below 200 and therefore there is no contravention. है ना? ये एग्जाम में आया है, फाउंडेशन में तो ऑफकोर्स आया है, इंटर में भी आ सकता है। हम थोड़ा कंसेप्चुअल क्लैरिटी से जा रहे हैं। समझ में आया सबको? पक्का प्रॉमिस? चलो, there should be at least two persons to form a private company. A private company should have at least two directors. The name of the private limited company must end with the name private limited. फिर है पब्लिक कंपनी। पब्लिक कंपनी मींस, अच्छा एक बार और बता दूं, ये सारी चीजें हम डेफिनेशंस जब पढ़ेंगे दोबारा आने वाली है, बट अब मैं दोबारा इनको नहीं पढ़ाऊंगा बिकॉज मैं अच्छे से एक बारी में आपको ये अच्छे से पढ़ा रहा हूं, तो उतना ख्याल रख लेना बेटा। फादर एंड सन्स ना, मेंबर्स गिन रहे थे ना, दीज वर 88 मेंबर्स। ये जो 88 मेंबर्स थे इसमें 44 फादर और 44 सन्स थे। तो हमने क्या किया, वो फादर एंड सन को एक सिंगल पकड़ा एंड देयरफॉर 44 हमने मेंबर्स इनको पकड़ा। ठीक है क्रिश, ओके। फिर आते हैं पब्लिक कंपनी पे। पब्लिक कंपनी का डेफिनेशन ना दूसरे दुनिया से लेकर आए, कहते हैं public company means a company which is not a private company. मैंने कहा रुक जा रुक जा एक मिनट रुक, कहां से लाते हैं ये इतना टैलेंट, और जहां से लाते हैं मुझे क्यों नहीं मिलता? मैं भी तो इस टैलेंट को ढूंढ रहा था। Preference equity share is a share which is not a preference share. समझ रहे हो क्या? टैलेंट है, ऐसे ऐसे नहीं मिलता, समझो। And has a minimum paid up share capital as may be prescribed. इसमें 7 और मोर मेंबर्स होंगे। मैंने कहा ठीक है। एक और बात बोलता है, subsidiary of a public company will be deemed public company. Okay, तो एक पब्लिक कंपनी है, ठीक है, एबीसी लिमिटेड, उसने एक, अ, 80% शेयर्स होल्ड करके रखे हैं PQR प्राइवेट लिमिटेड के। अब अगर आप PQR प्राइवेट लिमिटेड का MOA और AOA देखोगे तो इनके MOA और AOA के हिसाब से this company will be a private company. Law कहता है नो। अब उनका MOA AOA क्यों देखें? This is a company which is a subsidiary of a public company, so we will deem it as a public company. मतलब हम इस कंपनी के ऊपर पब्लिक कंपनी के सभी लॉज रेगुलेशंस लगा देंगे। भाई हम क्यों आपको प्राइवेट कंपनी का दर्जा दें सर? लेकिन लॉजिक भी तो होना चाहिए ना इस चीज का। जस्ट बिकॉज वो सब्सिडरी आप उसको डीम पब्लिक कंपनी, उसका कुछ लॉजिक है सर आपके पास? जवाब दो ना आदर्श सर। बहुत कहते हो ना कि लॉजिक लॉजिक से पढ़ाई करो, लॉजिक से पढ़ाई करो, लॉ का लॉजिक समझा दूंगा, समझाओ लॉजिक। बेटा बात बड़ी सिंपल है, पब्लिक कंपनी में पब्लिक का पैसा लगता है और जनता का पैसा लगता है, इसीलिए इन कंपनीज को हम पब्लिक कंपनी बोलते हैं और इनको high level of transparency maintain करनी पड़ती है, क्योंकि ये पैसा जो यूज कर रहे हैं इनका अपना खुद का पैसा नहीं है, जनरल जनता का पैसा है। अगर आप एक पब्लिक कंपनी को एक प्राइवेट कंपनी ओपन या उसकी होल्डिंग कंपनी बनने का अधिकार देते हैं तो प्राइवेट कंपनी को तो ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि वो प्राइवेट कंपनी होती है। यानी इनडायरेक्टली ये पब्लिक कंपनी जनता से लेगी पैसा और वो पैसा एक प्राइवेट कंपनी में निवेश करेगी और ट्रांसपेरेंसी नहीं दिखाएगी, तो ये पब्लिक को पता कैसे चलेगा उनके पैसे का क्या इस्तेमाल हो रहा है? ये प्राइवेट कंपनी झोल कर करके लॉस दिखा दिखा के लॉस दिखा दिखा के डूब जाएगी, फिर ये पब्लिक कंपनी एक और डुप्लीकेट प्राइवेट कंपनी ओपन कर लेगी, लॉस दिखा दिखा के डूब जाएगी, and no one will be able to check. Why? Because private companies are not required to give that many transparency. And therefore हमने कहा जहां जहां पब्लिक का पैसा जाएगा वहां वहां पब्लिक को ट्रांसपेरेंसी मिलनी चाहिए। And therefore a private company which is a subsidiary of a public company is deemed public company. मेरे को नहीं पता आपके मेमोरेंडम में क्या लिखा है, मेरे को नहीं पता आपके आर्टिकल में क्या लिखा है, मेरे को कोई लेना देना नहीं है कि आपके नाम में PQR प्राइवेट लिमिटेड लिखा है। मैं आपको एक पब्लिक कंपनी की तरह ट्रीट करूंगा, क्योंकि जो रोकड़ा, जो रकम, जो पैसा, जो फंड आपके अंदर आ रहा है वो जनरल पब्लिक का पैसा है, तो मैं आपको अय्याशी करने नहीं दूंगा। लॉजिक समझे?
हाँ, मैं मीम चैनल बना ही देता हूँ। टीचिंग करियर नहीं चलाना तो नेक्स्ट प्लान वही है मेरा, स्टैंड अप कॉमेडी। वहां तो भी सपोर्ट कर देना एटलीस्ट। यहाँ तो तुम लाइक कमेंट करते नहीं हो, एटलीस्ट मेरे मीम पे जब मैं वहां पे स्टैंड अप कर रहा रहूंगा, गालियां दे रहा होगा लोगों को, तभी एटलीस्ट सपोर्ट कर देना। मेरे दो लाइफ में प्लान है भाई, एक गेमिंग चैनल ओपन करने का और एक ये स्टैंड अप कॉमेडी ओपन करने का। बहुत टाइम से है, अब मुझे लगता है धीरे धीरे मैंने उस पर काम करना चाहिए, क्योंकि आप लोग इधर तो सपोर्ट कर नहीं रहे हो जितना करना चाहिए। नहीं अरे मजाक कर रहा हूँ, आप लोग बहुत सपोर्ट करते हो, लव you a lot, लेकिन ऐसी थोड़ा और कर दोगे तो बुरा नहीं मानूंगा, मतलब खुशी होगी मेरे को, समझ रहे हो, समझ रहे हो? हाँ जी, ये देखो, ये रियल सपोर्टर्स है जो यहाँ बैठे हैं, ये देखो, ये देखो, ये रियल सपोर्टर्स दिख रहा है, आर्यन, सतीश, हर्षिका, आदित्य, राजीव, अमृता, मृदुला, सर्विका, आर्यन, अमनदीप, राघव, मुस्कान, ये रियल है भाई, ये रियल पर्सन है जो हमें प्यार और सपोर्ट कर रहे हैं। आपका नाम यहाँ कब आएगा इसका मैं इंतजार कर रहा हूं। चलिए, A limited, okay, A private limited is wholly owned subsidiary of AB limited, a public company incorporated under Companies Act. A private limited wanted to avail exemption as provided to private companies. In this case, बताइए क्या A private limited, देखो कितना खुश हो गया क्रिश वैलोरेंट, गेमिंग चैनल खोलो, गेमिंग चैनल। <laughs> सुमित भाई सीख रहा हूं मैं आजकल, मैं भी पाकिस्तानी बिग बॉस देख के आ रहा हूँ। <laughs> आएगा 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 सत्यनारायण भाई, मेरी पूरी उम्मीद है, मेरी पूरी I my wishes are with you all, ठीक है, बहुत जल्द Vishu, I am hoping to see you all. बिल्कुल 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 बिल्कुल, अरे तुम लोग टेंशन मत लो रे, है ना, प्यार अपन बहुत करता है तुमसे, ठीक है। चलो बताओ, A private limited, private limited, A private limited private limited companies को मिलने वाले जो एग्जम्पशंस है उनके इस्तेमाल या उनका फायदा उठा सकती है या नहीं, when A private limited is a wholly owned subsidiary of A B limited. Wholly owned subsidiary का मतलब होता है कि ए बी लिमिटेड के पास A B A private limited के हंड्रेड परसेंट शेयर्स है। सर नहीं ले सकते? हाँ भाई, मैंने भी थगेश जी का शो ही देखा था। <laughs> तो नहीं ले सकते, why? Because it's a subsidiary of a public company and a subsidiary of a public company is deemed public. Very good, very good. मैं कहां मना कर रहा हूं? हाँ हाँ, तुम लोगों ने सही आंसर दिया तो तुमको, हाँ ऑफ कोर्स तुम सही आंसर दोगे भाई। अब आती है सौ बात की एक बात, ठीक है। आ, पानी का बॉटल देना प्लीज।
प्लीज। हाँ बोलिए किसी को। हाँ चलिए, प्यास लगी है, स्मॉल कंपनी, इसको बोलते हैं लप्पू सी कंपनी। <laughs> दोस्तों इससे पहले कि मैं वहां जाऊं, एक बात सुन लो मेरी, मुझे पता है कि आगे जाके तुम लोग पूछने वाले, अभी बता रहा हूं। हमारे देश में लॉ कैसा बनता है, हमारे देश में लॉ कैसा बनता है, एक मेरे पास बहुत अच्छा ये भी है उसका, क्या कहते हैं उसको, अरे एक बहुत अच्छा ना मेरे पास पीपीटी है, ढूंढना पड़ेगा, रुको मैं ढूंढता हूँ। हम्म, मैंने कहाँ पढ़ाया होगा, बोलो मैंने कहाँ पढ़ाया होगा? कहो ना कहो ना कह दो ना, मैंने कहा ओरिजिन ऑफ लॉ में शायद मैंने पढ़ाया हो। ठीक है एक मिनट दो, मैं देखता हूँ, एक मिनट देना मेरे को, एक मिनट, मैं इधर ही हूँ, कुछ देख रहा हूँ। अरे वो बहुत जोरदार आइटम है, वो जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ना, बहुत जोरदार आइटम है, इसलिए बता रहा हूँ, वरना तुमको तो पता है ना कि मैं जोरदार आइटम्स से मैं कितना प्यार करता हूँ, है कि नहीं? अरे आइटम्स, अरे अरे तुम गलत नहीं समझना पहली बात, when I say items I don't mean items, नहीं तो तुम बोलोगे सर आप बहुत छिछोरे हो चुके हो, आप बोलोगे सर आप बहुत छिछोरे हो चुके हो। छिछोरे क्यों? क्योंकि आप आइटम्स की बात कर रहे हो। बेटा मैं वो वाले आइटम्स की बात नहीं कर रहा हूँ, है ना? हाँ ना ना ना, तुम गलत नहीं समझना मेरे को, मेरे को गलत नहीं समझना, मैं तुम्हारा टीचर हूँ, हाँ गलत नहीं समझना मेरे को। तुम भी हो मैं भी हूँ। अरे चैनल पे पता चला कॉपीराइट स्ट्राइक आ गया भाई। हाँ इधर आओ, ये वाला तुम लोगों ने जरूर ओरिजिन ऑफ लॉ में देखा होगा, नहीं देखा तो आज देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर मैं आपको journey, thank you so much, journey from bill to act बता रहा हूं। अब मैं पानी भी खुल के पी सकता हूं। हम्म, वाह, <laughs> कुछ भी कर सकता है, मैं कल चाय लाऊंगा, एक दिन तुमको मैं ऐसा वड़ा पाव खाते दिखूंगा, है ना बेटा। अपने चैनल पे और इज्जत से काम करना पड़ता है। एक ए भाई ड्रिंक इट वाले रुक जा जरा, पानी था वो। एक बिल को एक्ट बनने के लिए क्या क्या नहीं करना पड़ता। लोकसभा में जाना पड़ता है, लोकसभा में उसके ऊपर लोग तरह तरह की बातें करते हैं, बिल को लोकसभा के सामने इंट्रोड्यूस किया जाता है, उसके ऊपर डिस्कशंस होते हैं। पहले जनरल डिस्कशन होंगे, जनरल डिस्कशन में स्ट्रेट कंसिडरेशन होंगे, स्टैंडिंग कमेटी बैठाई जा सकती है, जनरल ओपिनियन सेट किए जा सकते हैं, पूछे जा सकते हैं। हम लोग क्लॉज बाय क्लॉज कंसिडरेशन भी कर सकते हैं कि एक एक क्लॉज को डिटेल में पढ़ के उसका इंपैक्ट एनालिसिस करना। और लोकसभा में कई बार उस बिल में बहुत सारे अमेंडमेंट्स भी बताए जाते हैं, जो अमेंडमेंट्स बार बार लगातार किए जाते हैं जब तक वो बिल में सारे अमेंडमेंट्स ना हो जाए। अब एक बार ये सारे अमेंडमेंट्स हो गए तो फाइनली लोकसभा में वोटिंग शुरू होती है। वोटिंग के दौरान अगर लोकसभा में बिल पास हो गया तो ये बिल फिर जाता है राज्यसभा में। राज्यसभा में जाने के बाद इसके साथ वही होता है, इंट्रोड्यूस, डिस्कशन, फिर general discussion, straight consideration, standing committee, general opinion लेते हैं, clause by clause consideration, amendment to the bill and finally voting. अब इस वोटिंग में हो सकता है बिल रिजेक्ट हो जाए, हो सकता है उसमें कुछ अमेंडमेंट्स करने की बात कही जाए ना, डिस्कशन स्टेज आ जाए, अमेंडमेंट की बात हो जाए। अगर वो अमेंडमेंट के लिए कहते हैं तो फिर से लोकसभा में भेजा जाता है, फिर से अमेंडमेंट की जाती है, फिर लोकसभा से पास होगा, फिर राज्यसभा में जाएगा, फिर राज्यसभा में डिस्कशन होगा, फिर अगर दोबारा वहां से पास हो गया तो बहुत अच्छे, लेकिन अगर फिर भी पास नहीं होता तो इसके बाद ये जाता है आगे जॉइंट सेशन। सर जॉइंट सेशन में लोकसभा और राज्यसभा के सभी लोग मेंबर्स बैठे होते हैं और वहां पे बिल को फिर से कंसिडर किया जाता है और वहां से अगर ये अप्रूव होता है या डायरेक्टली राज्यसभा से भी कभी-कभी अप्रूव हो जाता है। ऐसा नहीं कि जरूरी नहीं है कि हमेशा राज्यसभा रिजेक्ट ही करती है, मैक्सिमम चीजें तो अप्रूव हो जाती है। तो चाहे आप राज्यसभा से अप्रूव हुए हो या आप ज्वाइंट सेशन से अप्रूव हुए हो, अगर आप एक बार अप्रूव हो जाते हो तो आपकी अगली जो स्टॉप होती है वो होती है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। अब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या कर सकता है? हाँ जी, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास क्या क्या पावर है, सबको दिख रहा है ना सब कुछ? हाँ, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास पावर है इसको रिजेक्ट कर देने का, जा नहीं करता पास। सर ऐसा क्यों करेगा प्रेसिडेंट? उसको लगता होगा कि कुछ सही नहीं हो रहा है और वो उसमें कुछ अमेंडमेंट बता सकते हैं, कुछ चेंज कर सकते हैं या रिजेक्ट भी कर सकते हैं। लेकिन एक बार प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने इसको असेंट दे दी, उसके बाद ये बिल बन गया। अब ये जाएगा ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया में और ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया में जाकर ये क्या हो जाएगा, सभी के ऊपर एप्लीकेबल हो जाएगा।
अब ये पूरी प्रोसेस देखने के बाद आपको समझ में आया होगा कि it is not that easy for a bill to get convert into a act. It is not easy to get amendments done into the act. And every time you want to change even one full stop in the act, you need to go through this entire process time and again and again and again and again. And therefore, to save time in parliament, कई लॉज में अब सेंट्रल गवर्नमेंट को एम्पावरमेंट दिया जा रहा है और स्मॉल कंपनी ये उसका एक बहुत बढ़िया उदाहरण है। अब अगर आप स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन देखते हो, ये देखो मैं आपको स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन दिखाता हूं। According to section 2 clause 85, small company means a company other than a public company having paid up share capital of which does not exceed 50 lakh or such higher amount as may be prescribed. ये जहां पर भी वर्ड प्रिस्क्राइब्ड आ गया ना, इसका मतलब रूल्स देखो। जब भी अगर कुछ प्रिस्क्राइब्ड आ रहा है, ये वर्ड आ गया ना प्रिस्क्राइब्ड, इसका मतलब इन शॉर्ट होता है रेफर द रूल्स। और रूल्स बनाने की पावर किसके पास होती है? सेंट्रल गवर्नमेंट। तो बेसिकली हमने कहा स्मॉल कंपनी ये ऐसी कंपनी है अदर देन पब्लिक कंपनी जिसका paid up share capital does not exceed 50 lakh rupees और such higher amount as may be prescribed which shall not be more than 10 crore. And अब यहां ध्यान से देखना, and the turnover of which as per the profit and loss account for the immediately preceding financial year does not exceed 2 crores or such higher amount as may be prescribed, which shall not be more than 100 crores. अब प्रॉब्लम ये है कि सर 50 लाख देखना है या 10 करोड़ देखना है, 2 करोड़ देखना है या 100 करोड़ देखना है। आंसर इज इनमें से कुछ नहीं देखने का है। हाँ, आपको प्रिस्क्राइब्ड क्या है ये देखने का है। अब अगर आप प्रिस्क्राइब की बात करेंगे तो अभी आपको दिया है यहाँ पे, हाँ यहाँ दिया है आपको 4 करोड़ और 40 करोड़ प्रिस्क्राइब किया हुआ है, यानी कि एक स्मॉल कंपनी का पेड अप शेयर कैपिटल जो प्रिस्क्राइब्ड है वो है 4 करोड़ और जो टर्नओवर प्रिस्क्राइब्ड है वो है 40 करोड़। यानी कि सर आप अगर आपके सामने क्लाइंट बैठा है और बोलता है कि sir I have a small company, तो आप उसे ये पूछ सकते हैं कि भैया आपका पेड अप शेयर कैपिटल कितना है। उसने कहा सर मेरा पेड अप शेयर कैपिटल कुछ 3 करोड़ 80 लाख का है। अच्छा, और आपका टर्नओवर कितना है? अभी last profit and loss account में मेरा टर्नओवर आया था 38 करोड़ का। बताइए क्या आप उसको बोलेंगे कि आप स्मॉल कंपनी हो या नहीं?
Sir of course you are a small company, of course you are a small company. Sir एक बात बताना, अगर paid up share capital forty, uh, four point one crore है और टर्नओवर 35 करोड़ है तो not a small company. Sir अगर पेड अप शेयर कैपिटल 3.5 करोड़ है और टर्नओवर 44 करोड़ है, नॉट अ स्मॉल कंपनी। अगर आपको स्मॉल कंपनी के फायदे उठाने हैं, बेनिफिट लेने हैं, आपको ये दोनों कंडीशन साइमल्टेनियसली फुलफिल करनी पड़ेगी। मतलब आपका पेड अप शेयर कैपिटल भी 4 करोड़ से कम होना चाहिए और आपका टर्नओवर भी 40 करोड़ से कम होना चाहिए, उसके बाद ही आप स्मॉल कंपनी कहला सकते हो। तो आइए देखते हैं कि आपको ये समझ में आता है कि नहीं। तो मैं आपको एक सवाल पूछूंगा और आप मुझे बताएंगे कि ये स्मॉल कंपनी होगी या नहीं। और मैं सवाल पूछने वाला हूं अब। एक कंपनी मैं बनाऊंगा, किसके नाम से बनाऊं? अजीत भाई, अजीत भाई की बात करेंगे, अजीत, अजीत लिमिटेड, आपके नाम से कंपनी बना देता हूं, ठीक है भैया। आपका जो पेड अप शेयर कैपिटल था वो है सिर्फ 3.25 करोड़ और आपका जो टर्नओवर था as per latest, uh, balance sheet, profit and loss, sorry not balance sheet, profit and loss, it was 38 crore. आप मुझे बताएंगे क्या भैया हम इन्हें स्मॉल कंपनी कह सकते हैं या नहीं? जल्दी से बताना भाई, जल्दी से। हाँ जी बेटा, अरे बेटा जल्दी से बता दो। अरे मैं पोल लेगा, अगर स्मॉल कंपनी है तो 1 पे क्लिक करे। अरे रुको मुन्ना, मैं पोल ले रहा हूं। Small company question mark, yes question mark, no question mark, and your time starts now. ओए होए होए होए, ऊ, क्या मजा आ गया है भाई, मजा आ गया, मजा, मजा आ गया है, मजा। अब देखो 12 में से तो 8 लोगों ने वोट ही दिया सिर्फ। इधर देख रहे हो, डर देख रहे हो तुम लोग, डर देख रहे हो, ये 4 लोग तो डर में बैठे हैं। अरे मुन्ना, काश मुझे ये दिखता किसने वोट नहीं डाला तो मैं घर में घुस के पूछता। लेकिन एक बात बताओ, वोट नहीं डालने के पीछे क्या आपका कोई समस्या है? हाथ में दर्द, दिमाग में दर्द है? अरे लग, भाई ट्राई करो ना, गलती करने से जो शर्माता है वो जीवन में कुछ नहीं कर पाता है। क्यों? क्योंकि गलती करेगा तो सीखेगा ना आदमी। हाँ, तो the correct answer here is no, not a small company. अब आप कहेंगे सर आप पढ़ाते कुछ और हो और आंसर हमेशा कुछ और निकलता है। आपने अभी क्या बोला, पेड अप शेयर कैपिटल 4 करोड़ से कम होना चाहिए बोला था। आपने बोला टर्नओवर 40 करोड़ से कम होना चाहिए और ये दोनों रिक्वायरमेंट फुलफिल होनी चाहिए, उसके बाद आप स्मॉल कंपनी बन सकते हो। सर यहां पर तो दोनों रिक्वायरमेंट फुलफिल हो रही है, फिर स्मॉल कंपनी क्यों नहीं? क्योंकि Ajit limited is a public company.
मैंने आपको कहा है कि स्मॉल कंपनी का डेफिनेशन अगर आप घूरोगे तो वहां लिखा है company other than a public company having paid up share capital as में व्हाटएवर, यानी कि एक पब्लिक कंपनी को आप स्मॉल कंपनी के बेनिफिट नहीं दे सकते। अब public company no matter what is the turnover, no matter what is the paid up share capital, can never get advantage of a small company. Only a private company has this benefit. ठीक है सर, अब आपको देख लेंगे हम। अगला सवाल पूछो। ठीक है बेटा, अब मैं यहां पे लिखता हूं पेड अप शेयर कैपिटल, यहां पे लिखता हूं टर्नओवर, और यहां पे लिखूंगा आंसर, और यहां पे लिखूंगा company. Your time starts now. जल्दी से test number one, serial number one, ABC या ACB private limited, paid up share capital is three crore, turnover is forty one crore. चलो सॉल्व करो फटाफट। हाँ मेरे को क्या मुंह नहीं देखने का इधर। हाँ अरे ए पी क्यू आर कर लेता हूँ। हम्म, हाँ बताओ भाई, केस नंबर वन, केसरिया बालम आओनी पधारो मारे दे, केसरिया बालम आओनी पधारो मारे दे। आओ भाई, कहो ना, कहो ना, कह दो ना। हाँ, एबीसी प्राइवेट लिमिटेड है, पेड अप शेयर कैपिटल तीन करोड़, टर्नओवर 41 करोड़। सर दोनों कंडीशन फुलफिल करनी थी, not not a small company. PQR private limited 4.131, दोनों कंडीशन फुलफिल करनी थी। एपीक्यूआर प्राइवेट लिमिटेड तीन करोड़ तीस करोड़, बहुत ही जोरदार। एबीसीडी प्राइवेट लिमिटेड चार करोड़ चालीस करोड़। सर does not exceed the amount prescribed. अगर यहां पर आप एक्सीड नहीं कर रहे हो, यहां पर आप एग्जैक्ट उतने ही हो, ठीक है, therefore this is also small company. अगर इन दोनों में एक भी रुपया बढ़ गया होता दोनों में से कहीं पर भी, तो यहां पर क्रॉस आ जाता। Last, not a small company because it's a public company. How many of you have given the correct answer? Please tell me your name with CA in it, okay, please. कितने लोगों ने सही आंसर दिया? अपने नाम में CA लगाओ, कमेंट में लिखो। हाँ जी, मैं भी देखना चाहता हूं जरा अपने क्लास की हालत देख लूं। हाँ जी, नहीं नहीं, मी मी नहीं करेगा। मी मी क्या है? मी मी क्या है? अपना नाम बताओ CA लगा के सामने। हाँ, CA आर्यन ने सही आंसर दिया, क्योंकि अगर आप सही आंसर दे रहे हो तो आप CA बन रहे हो ना। हाँ तो लगाओ। अरे Satish, I don't know Satish Maurya, I know CA Satish. आप वो हो क्या? हाँ, ये ये फीलिंग आने दो ना अंदर से, CA अमृता। अरे वाह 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 वाह। चलिए, बहुत बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही। अगर आपको इतना कंसेप्ट समझ में आ गया, यहां पर भी बहुत सारे फ्यूचर सीएज ने ये काम बराबर ढंग से कर दिया है। अगर आपको ये समझ में आ गया तो आप रेडी हो तीन एक्सेप्शन पढ़ने के लिए। सर सेक्शन 2 क्लॉज 85 इन तीन केसेस में एप्लीकेबल नहीं होता। सर ये कौन से तीन केसेस है? अगर आप किसी कंपनी के होल्डिंग या सब्सिडियरी कंपनी हो तो आप स्मॉल कंपनी के बेनिफिट नहीं ले सकते। अगर आप सेक्शन 8 में रजिस्टर्ड कंपनी हो तो आपको एनीवेज बहुत सारे एग्जाम्पशन मिल रहे हैं, आपको भी कोई जरूरत नहीं है स्मॉल कंपनी के बेनिफिट लेने की। और अगर आप किसी स्पेशल एक्ट के तहत बने हो तो भैया फिर स्मॉल कंपनी के बेनिफिट मत लो, आप स्पेशल एक्ट के तहत बने हो उन स्पेशल एक्ट को फॉलो करो और ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करो। स्मॉल कंपनी बन के फालतू की, बोलते ना, फालतू के बेनिफिट्स मत लो। अब सर इनके पप्पा का क्या जा रहा अगर कोई होल्डिंग और सब्सिडरी कंपनी है तो? यार देखो बात बहुत सिंपल है, मैं दोनों के एंगल से आपको समझाता हूं। सर एक है, सपोज एक पब्लिक कंपनी है, ठीक है, ए लिमिटेड। अब ये पब्लिक कंपनी है ना, ठीक है, चलो एक प्राइवेट भी ले लेता हूं मैं, ए प्राइवेट लिमिटेड। अब ये कंपनी का पेड अप शेयर कैपिटल और टर्नओवर 4 करोड़ 40 करोड़ से नीचे था, तो ये A private limited small company हो गई। लेकिन इस साल इनका टर्नओवर 50 करोड़ क्रॉस कर रहा था, तो इन भाई साहब ने बहुत दिमाग लगाया, इन्होंने अपनी एक कंपनी को दो और कंपनियों में डिवाइड कर दिया, ए वन प्राइवेट लिमिटेड, ध्यान से देखना, और ए टू प्राइवेट लिमिटेड, और अपनी ए प्राइवेट लिमिटेड को इनकी होल्डिंग कंपनी बना दी और इन दोनों को अपनी सब्सिडियरीज।
अब इन दोनों का पेड अप शेयर कैपिटल और टर्नओवर फिर से 4 करोड़ 40 करोड़ से नीचे चला गया, यानी ये दोनों स्मॉल कंपनी बन गई। अब हुआ क्या सर, आप एक नॉर्मल रेगुलर कंपनी बनने वाले थे, एक नॉर्मल प्राइवेट कंपनी आप बनने वाले थे, और आपको स्मॉल कंपनी के बेनिफिट्स जो मिलते हैं, जो एग्जम्पशंस मिलते हैं, वो आपको मिलना बंद होने वाले थे। इससे बचने के लिए आपने दो हिस्सों में अपने आप को बांटा और दो सब्सिडरी कंपनी बना ली, और अब वो दोनों स्मॉल कंपनी का बेनिफिट ले रही है। तो आप यहां पर पता है क्या कर रहे हो, आप टैक्स को तोड़ मरोड़ के मिसयूज कर रहे हो, आप टैक्स प्लानिंग कर रहे हो और यहां पे आप स्टैट्यूटरी प्लानिंग कर रहे हो और अपने आप को लॉ के कंप्लायंस से बचा रहे हो, जो हम होने नहीं देंगे। अब जैसे ही ये कंपनी सब्सिडरी बन जाती है, इनको हम स्मॉल कंपनी बनने नहीं देते। क्यों? क्योंकि हमने एग्जम्पशन डाल दिया, हमने एक्सेप्शन डाल दिया कि any company which is a subsidiary of और a holding company cannot take benefit of section 2 clause 85, and therefore even if the turnover and paid up share capital of these two small companies, two companies is below 4 crore, 4 crore and 40 crores, फिर भी हम इन्हें स्मॉल कंपनी नहीं बोलेंगे। क्यों? Because these companies are subsidiary of another company. तो हम नहीं चाहते कि आप लॉ को तोड़ मरोड़ कर कोई गलत इस्तेमाल कर लो, एंड देयरफॉर हमने कहा कि अगर आप किसी के भी होल्डिंग या सब्सिडरी कंपनी हो तो माफ करना, आप स्मॉल कंपनी के बेनिफिट नहीं ले सकते। सेक्शन 8 कंपनी को अपने खुद के एग्जम्पशन है, उनको स्मॉल कंपनी बनने की जरूरत नहीं है, वो वैसे भी बिजनेस नहीं कर रहे, चैरिटी कर रहे हैं। और स्पेशल एक्ट के तहत बनी हुई कंपनीज को स्मॉल कंपनी के बेनिफिट लेने की जरूरत नहीं, वो स्पेशल एक्ट फॉलो करके अपने कंप्लायंसेस करें। क्या मेरी बात विथ लॉजिक आप लोगों के दिमाग में बैठ गई? पक्का प्रॉमिस? ठीक है। अब बात करेंगे बेस्ड ऑन कंट्रोल के बारे में। तो बहुत सारे टाइप्स के कंपनीज है, होल्डिंग कंपनी है, सब्सिडरी कंपनी है और बहुत सारे इसमें चीजें हैं। एक एक करके पहले पढ़ते हैं। सबसे पहले होल्डिंग कंपनी। वाह वाह वाह, क्या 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 डेफिनेशन, एक मिनट, अर्ज किया है जरा, गालिब के गालिब के रचना पे थोड़ा ध्यान दो। अर्ज किया है holding company under section 2 clause 46 means a company having one or more subsidiary company. ठोको ताली। होल्डिंग कंपनी है वो कंपनी है मित्रों जिसके एक या एक से ज्यादा सब्सिडरी कंपनी हो।
उसको इधर इधर मतलब आप बाप का डेफिनेशन दे रहे हो, जिसको एक या एक से ज्यादा बच्चे हैं वो बाप कहलाता है। वाह, मैंने कहा वाह, रहने देते, नहीं लिखते, कोई फर्क नहीं पड़ता हमको, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये लप्पू से सेक्शन और क्लॉज को इग्नोर करते हुए आइए जानते हैं कि ये सब्सिडरी कंपनी क्या होती है, बिकॉज होल्डिंग कंपनी तो अपना नाक कटा दिया है ना। तो आइए सब्सिडरी कंपनी को जानते हैं। यहां पर मैटर थोड़ा सीरियस हो सकता है, आप लोगों ने फाउंडेशन में ध्यान नहीं दिया होगा तो अभी दे देना। Section 2 clause 87 subsidiary company. एक कंपनी को हम दूसरे कंपनी की सब्सिडियरी कब बोल सकते हैं? जब नीचे दिए गए दोनों में से कोई भी एक सिचुएशन फुलफिल होती हो। Situation number 1, where one company controls the composition of the board of directors of the other company, or where the one company exercises or controls more than one half of the total voting power, either on its own or together with one or more of its subsidiary company. दो रास्ते हैं जीवन साथी पाने के, क्या? Either control the board of directors, composition of board of directors, or exercise control over more than one half of total voting power. One half का मतलब वन एंड हाफ नहीं होता बेटा, ये होता है वन हाफ, जिसे हम प्यार से हाफ कहते हैं। तो ये है वन हाफ, ये है वन एंड हाफ, ठीक है। इसे हम वन हाफ भी कह सकते हैं और हाफ भी कह सकते हैं, इसे वन एंड हाफ का। चलो तो सर एक दो एग्जाम्पल हो जाए। Why not, why not, example के लिए तो मैं पैदा हुआ हूं। चलो सर, ए लिमिटेड है ना, controls 80% of B limited. बताइए कौन होल्डिंग हुआ, कौन सब्सिडियरी? क्या रिश्ता कहलाता है ये? ये रिश्ता क्या कहलाता है sir? Holding subsidiary. A limited controls 80% of B limited, same हो गया ना। B limited controls 80% of C limited. बताओ ये रिश्ता क्या कहलाता है? ये रिश्ता क्या कहलाता है?
सर होल्डिंग एंड सब्सिडियरी कैसे आया? Subsidiary of a subsidiary will be deemed subsidiary. क्या लिखा मैंने? डीम्ड सब्सिडियरी। वो स्कूल में बचपन में मैथ्स में पढ़ाते थे ना, if A is equal to 2, नहीं, if A is equal to B and B is equal to C, can I say A is equal C? Answer is yes. अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पर B limited is a holding company of C limited, बराबर। So this is a subsidiary of a subsidiary. Why? Because B limited is a subsidiary of A limited. So subsidiary of a subsidiary will be deemed as subsidiary and therefore C limited will also become. हाँ जी, नहीं वो क्या होता है वो तो तुम इंद्रेश सर से, अपना क्या नाम है, निशांत सर से पूछो। क्यों? क्योंकि मैथ्स हे प्रभु ऊपर से जाता है बेटा, अपने बहुत ही ऊपर से जाता है। हाँ उधर पूछो। I have no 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 maths में हम कुछ नहीं बोलूंगा भैया। एक दिन तो मैथ्स में मुझे इतने मार्क्स मिले थे कि जब मैं घर आया रिपोर्ट कार्ड लेके तो मेरी मम्मी अपने हाथ में पूजा की थाली लेकर बैठी थी। उस दिन समझ गया था कि मेरी बलि चढ़ने वाली है, क्योंकि मैं पूरे क्लास में, मतलब पूरे ईयर में मैंने सिर्फ एक क्लास लगाई थी मैथ्स की, और वो एक सब्जेक्ट में मैं फेल हो रहा था। अब सोचो बाकी सारे पास थे मेरे, बस वो एक सब्जेक्ट जिसकी मैंने क्लास लगाई थी बस वो फेल हो गया था मैं। क्यों? क्योंकि मैंने क्लास लगाई थी मगर मैं जाता नहीं था, खेल लेता था। उस दिन पूजा की थाली आई थी भाई, ऐसा लगा था कि आज मेरे जीवन का आखिरी दिन है, आज मैं सोऊंगा तो सही, लेकिन मैं शायद कल का उगता सूरज ना देख पाऊं, यू नेवर नो। <laughs> खैर ज्यादा नहीं कूटा गया था मैं, थोड़ा सा ही मार खाई थी। आज भी थोड़ा कमर में दर्द उसके लिए होता है, बट ठीक है, अपना माँ है, क्या बोल सकते हैं, ज्यादा बोलेंगे आज भी पड़ जाएगी। <laughs> ठीक है चलो। सर अगर ऐसा रिश्ता रहे तो A limited holds 80% of B limited, B limited holds 40% in C limited and A limited also directly holds 40% in C limited. अब बताओ ये रिश्ता क्या कहलाता है? What is the relation between A limited and C limited?
कह दूं तुम्हें या चुप रहूं, दिल में मेरे आज क्या है। क्या है सर, पढ़ाना है और क्या, गंदी सोच। लाइक ठोकते चलो। यप सर, यहां पर एक सब्सिडरी वाला रिलेशन क्रिएट हो ही जा रहा है। क्यों सर? अगर मैं कंट्रोल की बात करूं, आप ध्यान से देखना अब इस केस में सर, ए डायरेक्टली सी के अंदर कंट्रोल कर रहा है 40% और ए बी के थ्रू सी के अंदर कितना कंट्रोल कर रहा है, तो यहां पर देखना 80% ऑफ 40%। जल्दी बोलो कितना होता है, जल्दी बोलो ना यार, नहीं बोलोगे? बत्तीस, बत्तीस कैसे आया? 80% और 40%, and therefore I can say that directly or indirectly 72% is the control that is being held directly plus indirectly by A Limited. 72% is more than 50% and therefore A becomes holding and C becomes subsidiary company. क्या ये बात समझी? हो गया रिश्ता, वही सोच नहीं? ओके चलो ये वाला बता देना। A Limited holds 50% in B Limited, ये रिश्ता क्या कहलाता है? हम्म, बताइए ये रिश्ता क्या कहलाता है? सर अभी तक ये पढ़ाया नहीं है, बट आपको फाउंडेशन के नॉलेज से ये आना चाहिए, ठीक है, बेसिक चल रहा है। सर यहां मैं होल्डिंग सब्सिडरी नहीं कहूंगा। Why? We need control over more than one half of total voting power, यानी कि मोर देन 50% अगर है तब जाकर हम holding and subsidiary relation create करते हैं। 50% तक अगर है तो आप एसोसिएट में आ जाओगे, होल्डिंग सब्सिडरी में नहीं। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर ये रिपीट कर देना इसके पहले वाला, तो मैं बता दूं यहां पर ए डायरेक्टली 40% होल्ड कर रहा है और इनडायरेक्टली ये बी होल्ड करता है 40%। इस 40% में 80% का, अम, जो, अ, कंट्रोल है वो ए के पास है। Why? Because A has 80% control of B and B has 40% control of C. तो A has 80% of 40% control of C.
नहीं समझे? ये 40% कंट्रोल में 80% is held by A limited and 20% is held by other shareholders of B limited. And therefore मैंने कहा 80, 40% का 80% निकालो तो वो आता है 32%। इतना तो A डायरेक्टली C के अंदर होल्ड करता है विया B। तो ये आ गया 40 पहले वाला खुद का प्लस ये 32 है ना, इन 72। ठीक है, चलो चलो अब एक और कंसेप्ट हम पढ़ लेते हैं। अच्छा, कंपोजिशन की बात कर लेते हैं। What do you mean by control the composition of board of directors? इसका मतलब होता है अगर आप किसी कंपनी के मेजॉरिटी और ऑल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अपॉइंट एंड रिमूव अगर कर सकते हो तो मैं कहूंगा you control the composition of board of directors. Example, A limited. A limited can appoint and remove 8 out of 10 directors, board of directors of B limited. B limited में टोटल 10 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, उन 10 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में से 8 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को ए लिमिटेड अपॉइंट और रिमूव करता है। अब जब बी लिमिटेड की बोर्ड ऑफ मीटिंग होती होगी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग, अब आप खुद दिल पे हाथ रख के बताइए, एक तरफा ये 8 लोग वही बात बोलेंगे जो ए लिमिटेड उनको बोलने बोलेगा। Why? Because A limited controls their appointment and removal. तो ए लिमिटेड बोलेगा ए इधर आ, ए लप्पू इधर आ, 8 के 8 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को लाइन से खड़ा करेगा, बोलेगा अभी जो बोर्ड मीटिंग होने वाली है उसके अंदर आप आठों के आठों ये सेंटेंस बोलोगे। अगर बोला तो बच गए, नहीं बोला तो ऑन द स्पॉट अपना बोरिया बिस्तर बांध के अपने घर चले आना, I will would have removed you, क्योंकि मेरे पास पावर है आपको रिमूव करके किसी और को लगाने। तो मुझे बताइए ये जो 8 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, क्या ये आंखें बंद करके ए लिमिटेड के इंस्ट्रक्शंस मानेंगे या नहीं मानेंगे? सर ऑफ कोर्स मानेंगे। सर अगर 10 में से 8 डायरेक्टर्स किसी एक व्यक्ति या एक कंपनी के इंस्ट्रक्शंस पे नाच रहे हैं, तो मैं ये कह सकता हूं कि पूरी की पूरी कंपनी ए लिमिटेड के इंस्ट्रक्शंस पे नाच रही है, बिकॉज मैक्सिमम जो बोर्ड डिसीजंस लेते हैं वो मेजॉरिटी से लेते हैं, और 10 में मेजॉरिटी 6 में आ जाती है, और आपके पास खुद के पास ही 8 डायरेक्टर्स हैं। तो सर एक चीज में समझ में आ गई, सर लेट्स अज्यूम अगर आपकी कंपनी में 12 डायरेक्टर्स हैं, ध्यान से देखना, ठीक है, अगर आप 12 में से 12 होल्ड करते हो आप होल्डिंग हो, अगर आप 11 होल्ड करते हो आप होल्डिंग हो, 10, 9, 8, 7। अब आप ध्यान से देखना, यहां से यहां तक मैं आपको अपनी होल्डिंग कंपनी बोलूंगा। क्यों? क्योंकि भाई जब भी कोई डिसीजन लेना होगा <laughs> 12 में से 7 डायरेक्टर्स आपको, आप जो बोल रहे हो मानेंगे, तो मेजोरिटी आपकी रहेगी और आप जो बोलोगे वो होगा। लेकिन अगर आपके पास 10 में से 6 डायरेक्टर्स है, टन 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 टन, या 5, 4, 3, 2, 1 या 0, तो आपका और हमारा नो रिलेशन। सर एसोसिएट नहीं, एसोसिएट के डेफिनेशन में कहीं पर भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के बारे में जिक्र नहीं किया गया है, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से हम डायरेक्टली एसोसिएट का रिलेशन नहीं निकालेंगे। हाउएवर यस, कुछ पर्टिकुलर केसेस उसके रिलेटेड है जो रियल लाइफ में हमने देखे, but that has nothing to do with you and your syllabus. इस केस में हम कहते हैं you do not control the composition of board of directors. तो composition of board of directors तो केवल तब होता है जब आप मेजॉरिटी या all of the board of directors को आप आइदर अपॉइंट और रिमूव कर सकते हो। तब मैं अब रिक्वेस्ट करना चाहूंगा मेरे क्लास के सभी जबरदस्त लोगों से, मुस्कान से हम बात करेंगे। नहीं, अब बात करना बनता है भाई, बहुत देर हो गई। Muskan, Muskan
Hello sir.
good morning, good afternoon Muskan, क्या हाल है?
Good afternoon sir, कैसे हो सर आप?
अरे मैं तो एकदम जोशीला जोश में हूँ एकदम, आप बताओ।
सर मैं भी बढ़िया हूँ सर।
बड़ा थैंक यू यार, so much, thank you so much for trusting me with your intermediate law, really means a lot to me and I hope we'll achieve amazing marks.
हाँ हाँ जी सर। सर ट्रस्ट फाउंडेशन में भी पढ़ा था आपसे, तो ट्रस्ट तो था सर।
But वही है ना कि इतना आप एकदम डे वन से एकदम जुड़ गए हो ना, तो बड़ा अच्छा लग रहा है।
जी सर। सर।
कैसा लग रहा है ऐप? ऐप्स कैसे देख रहे हो आप, कहाँ से देख रहे हो, मतलब?
अ, सर ऐप से, फ़ोन पे।
एंड्रॉइड, ओके।
यस सर।
और आप कहाँ से बिलोंग करते हो मुस्कान?
अ, सर बनारस से।
बनारस। ओहो हो यार, मेरा पता है फुल ऑन प्लान हो गया था, पता है मेरे को गंगा आरती अटेंड करनी है, मेरा बहुत मन है यार।
अ, हाँ जी सर। सर आप आइएगा तो बताइएगा ज़रूर।
बिल्कुल बिल्कुल आना है, बिकॉज मेरे वाइफ का जो होम टाउन है, मतलब वहाँ है, बनारस के पास ही कहीं आता है, तो I even wanted to visit, क्योंकि मैंने इतने फोटोज और देखे ना गंगा आरती के, इट्स जस्ट मैजिकल। आप देखते हो ना,
हाँ जी सर।
आपने तो ऑफकोर्स, आप तो आपके लिए तो नॉर्मल हो गया होगा वो कि चलो क्या ही है।
Yes sir.
सर आप आइए, बहुत अमेजिंग होता है। हाँ जी सर।
बिल्कुल बिल्कुल आएंगे और बनारसी पान भी खाएंगे।
जी सर।
<laughs> अमेजिंग। तो पढ़ाई में कैसा अच्छा लग रहा है, सब सही लग रहा है ना?
हाँ जी सर, अब अब फीलिंग आ रही है इंटरमीडिएट वाली।
अभी अभी तो अभी तो अपने जो फाउंडेशन में पढ़ रखे हैं वही रिवाइज हो रहा है, बट ग्रेजुअली ना धीरे धीरे कुछ कुछ चीजें इसमें ऐड होने लगेगी और वो सही है, वरना एकदम से ना ऐसा लगता है अरे यार क्या क्या पढ़ना पड़ रहा है, तो डर नहीं लगेगा, धीरे धीरे हम स्टेप बाय स्टेप जाएंगे, है ना।
हाँ जी सर। जी सर।
चलो thank you so much Muskan, God bless you. अब कोई भी चीज़ होती है तो बोलना, और थोड़े दिन में मैं अपना सेटअप में भी कुछ चेंजेस करने वाला हूँ।
Thank you sir.
तो अभी क्या हो रहा है ना, अभी मैं आप लोग के चैट्स ज़्यादा नहीं देख पा रहा हूँ, आप लोग को समझ में आ रहा होगा, बट कुछ दिनों में मैंने सेटअप में कुछ चेंजेस करने वाला हूँ, जिसके बाद मैं आपके चैट्स कंटिन्यूस देख पाऊंगा। तो उसके लिए कुछ इक्विपमेंट्स लगने वाले हैं और वो हम लोग अभी मंगवा रहे हैं, कर रहे हैं, थोड़ा टाइम लगेगा, बट उसके बाद एकदम जैसा हम लोग पहले के प्लेटफॉर्म पे कैसे एकदम सीमलेसली क्लास करते थे, वैसे ही एकदम क्लास होने वाला है ना।
हाँ जी सर। जी sir.
चलो thank you so much Muskan, God bless you, और मिलते हैं, है ना।
Thank you sir.
Thank you. ये इट वाज वंडरफुल मुस्कान। बाकी भी कोई लोग मुझसे बात करना चाहे तो हैंड रेज करके रखना, मैं बीच बीच में यहाँ पर आता रहूँगा और हम लोग बात करते रहेंगे, है ना। I am so sorry यार, आप लोगों की चैट्स है ना, मृदुला, सर्विका, चैट्स का यार क्या सीन है ना, आ, मैं वो जैसे मैंने अभी मुस्कान को ही बताया, कुछ सेटअप कर रहा हूँ, उसके बाद ये चीज़ें ईजी हो जाएगी, मैं आप लोगों की चैट्स भी पढ़ पाऊंगा, है ना। बस थोड़ा सा कुछ दिन लगते हैं ना चीज़ों को इम्प्रूव होने। हाँ गंगा आरती, अच्छा मैं वही, मैंने वही बोला ना, गंगा आरती बोला ना मैंने। हाँ जी, आपका भी होम टाउन है ऋषि भाई, फिर तो मिलेंगे यार। हाँ भाई मैच है क्रिश, तीन बजे के बाद। अबे तू करण, नहीं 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 नहीं, एक बात बता भाई, तीन बजे के बाद है तो अभी छुट्टी लेके करेगा क्या? दो बजे मेरा क्लास हो रहा है। ये नहीं, आज तो मैं निशांत सर को बोलूंगा इन बच्चों को देखो कितने बच्चे आपकी क्लास छोड़ के मैच देखने जाते हैं। कई बच्चे तो ऐसे बैठे रहेंगे सर की क्लास में, क्या हुआ क्या हुआ, सिक्स मारा सिक्स मारा, क्या हुआ, अच्छा बोल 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 बोल। <laughs> आज सर को बोलना चाहिए कि सर आज छुट्टी दे दो यार, आज छुट्टी दे दो। <laughs> अरे गजब भाई, चलो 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 पढ़ लेते हैं, थोड़ा सा पढ़ भी लेते हैं, है ना। ओके, तो ये हो गया सब्सिडरी और होल्डिंग का रिलेशन। अब इसमें कुछ चीजें याद रखेंगे हम लोग। यहाँ पर आप देख रहे हो Instagram is owned by Facebook and YouTube is owned by Google, हम लोग को ये चीजें पता है। A company shall be deemed to be a subsidiary company of a holding company even if the control referred to in subclause 1 or 2 is of another subsidiary company of the holding company. The composition of company's board of director shall be deemed to be controlled by another company if that other company exercises of some power exercisable by it at its discretion can appoint or remove all or majority of the directors. तो मैंने आपको ये भी बता दिया। Company includes body corporate and layer in relation to holding company means subsidiary or subsidiaries. अब एक लाइन यहाँ पे लिखी है, that uh, there can not be more than prescribed layer of subsidiaries in case of companies. मैं आपको उसके बारे में बता देता हूँ लेयर्स क्या होती है। से फॉर एग्जाम्पल ये एक कंपनी है ए लिमिटेड, ठीक है। अब हो सकता है इस कंपनी के दो सब्सिडरी कंपनीज हो, B limited and C limited. हो सकता है बी लिमिटेड के भी कुछ और सब्सिडरीज हो, B one limited, B two limited, और सी लिमिटेड के भी कुछ सब्सिडरीज हो, C one limited, C two limited. अब अगर मैं लेयर की बात करूं तो फॉर ए लिमिटेड, हम ए लिमिटेड को पिक्चर में रख रहे हैं, for A limited this layer is the first layer of subsidiaries and this layer, this is second. अगर इसकी बात करें, लगता है ई बहुत ही पुराना हो गए, वाह, यह है सेकेंड लेयर, ये दिख रहा है ना, ये second layer. Now in Companies Act normal case में कंपनी को दो ही लेयर्स ऑफ सब्सिडरीज अलाउड है। कुछ एक्सेप्शनल केसेस में कुछ पर्टिकुलर कंपनीज को मोर देन टू भी अलाउड है, but but this is the maximum that is allowed to majority of the companies. अब अगर ये सी वन लिमिटेड ने सोचा कि चल एक काम करता हूं ना, सी वन ए लिमिटेड में इन्वेस्ट करता हूं, या कोई एक काम करो ना, सुनो, let's not make things complicated, let's make it D limited. अब अगर सी सी वन लिमिटेड ने सोचा कि I will invest in D limited and E limited, इसको ये अलाउड नहीं होगा। Why? Because this my friend is going to become the third layer of subsidiary for A limited, which is not allowed, and therefore ये आप नहीं कर सकते। अब आपको क्या ऑप्शन है? Either add this D limited and E limited here in the second layer or add them in the first layer. I don't mind, but you cannot create a third layer. It is not allowed for maximum of the companies to have layers beyond two. पक्का? तो यह है layers of subsidiaries. Okay, no company shall have more than two layers of subsidiaries. अब ये जो पार्ट है ना, ये आपके CA Foundation में नहीं था, ये CA INTER में पढ़ा है। मैं क्या बोला, मैं धीरे धीरे, अभी मुस्कान को मैं यही कह रहा था कि नॉर्मल जो हम फाउंडेशन में पढ़ते आए बस उसको वैलिडेट करेंगे और धीरे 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 मैं आपको एक एक छोटा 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 इंटरमीडिएट का नॉलेज बीच बीच में देता रहूंगा, और एक ऐसा मोमेंट आएगा कि हम सिर्फ इंटरमीडिएट का पढ़ रहे होंगे, फाउंडेशन को काफी पीछे छोड़ चुके होंगे।
No company shall have more than two layers of subsidiaries and nothing in this rule shall prevent a company from acquiring company incorporated outside India which has subsidiary layers more than two as per foreign law. If a layer contains wholly owned subsidiaries, then that layer shall not be counted. Now the things will get advanced. Let's try and understand. Sir अब आपने कहा कि दो लेयर मैक्सिमम अलाउड, ठीक है। अब से फॉर एग्जाम्पल, चलिए बेटा मुन्ना, हाँ सर, से फॉर एग्जाम्पल यहां सी लिमिटेड को कुछ नए कंपनीज को यू नो एक्वायर करना है, जैसे ABC Inc corporation, a company registered in USA, and Jin International, a company incorporated in China. अब ये एबीसी इंक और जिन इंटरनेशनल्स ये दो अलग कंट्री के हैं, और यहां पर हमारे इंडिया का कंपनीज एक्ट 2013 नहीं लगता, यूएसए को उनके कंपनीज लॉ लगते हैं, चाइना में अपने खुद के कंपनी लॉज है, and they have no restriction with respect to two layers of subsidiaries. तो एबीसी इंक के अपने खुद के चार you know layers of subsidiaries है, जीन इंटरनेशनल के भी चार लेयर्स ऑफ सब्सिडियरीज है। तो हमारा इंडियन लॉ क्या कहता है, don't allow C one to acquire them. No, why? अगर सी वन एक्वायर करेगा तो that will become third layer. Rather what you do, मैं आपको एक आइडिया देता हूं, आप एक काम करो, let you know let B limited acquire और let directly A limited acquire. सबसे सॉर्टेड तो वो होगा कि let A limited acquire these companies, यहां से ऐसे। तो इससे क्या होगा, ये कंपनीज अब फर्स्ट लेयर में आ गए, ये कंपनीज अब फर्स्ट लेयर में आ गए, है ना। अब आपको लेयर समझ में आ गए, तो मैं ये रेड वाले मिटा रहा हूं क्योंकि वो कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं ना। मैं आपको बताता हूं क्या कर लो, यहाँ पे एबीसी इंक आ जाएगा फिर जो यूएसए में बनी है, और यहाँ पे आ जाएगा जिन इंटरनेशनल जो चाइना में बनी, बराबर। सर ये तो अलाउड होगा ना? यस, ये अलाउड है। क्यों? क्योंकि अभी आपके लेयर्स दो के ऊपर नहीं जा रहे, अभी भी आपके पास दो ही लेयर्स है। लेकिन एक पंगा है, अगर मैं एबीसी इंक की बात करूं तो एबीसी इंक के बारे में आपको मैं बताता हूं। एबीसी इंक के अंदर ऑलरेडी पहले ही हमारे एक्वायर करने से पहले ही सिचुएशन है, इसके अंदर ए इंक, बी इंक और सी इंक कॉर्पोरेशन। ए के अंदर A one, A two and A two के अंदर एफ और जी, ये इनके ऑलरेडी होल्डिंग्स थे। अब हुआ क्या, आपने ए इनकॉर्पोरेशन के अंदर इसको ले लिया और ए लिमिटेड के अंदर आपने इसको ले लिया, तो ए लिमिटेड के लिए ये हो गया फर्स्ट लेयर, ये अलाउड था, ये हो गया सेकेंड लेयर, ये भी अलाउड है। लेकिन सर अब इसकी ये तो फोर्थ, ये तो थर्ड लेयर हो गई और ये फोर्थ लेयर हो गई, तो ये तो फिर अति हो गया। आपको दो लेयर अलाउ किया था, यहां तक ठीक था, उसके नीचे की जो होल्डिंग है अब इसका क्या करें? तो लॉ कहता है it's okay, allowed. Sir why? Because you are incorporating a company which is not incorporated in India, जिसके ऊपर कंपनीज एक्ट नहीं लगता, और इसीलिए उनके अगर लेयर ऑफ सब्सिडरीज बहुत ज्यादा है, बट आप अगर उनको इनकॉर्पोरेट करना चाहे तो हम आपको इनकॉर्पोरेट करने देंगे, आप इनकॉर्पोरेट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। बिकॉज ए इनकॉर एबीसी इनकॉर्पोरेशन के ऊपर कंपनीज एक्ट लगता नहीं था, इसलिए उन्होंने अपने हिसाब से लॉ फॉलो किया है। तो हम आपको आपका बिजनेस करने से नहीं रोक रहे। So nothing in this rule shall prevent a company from acquiring company incorporated outside India which has a subsidiaries layer more than two. वो अपना फॉरेन लॉ फुलफिल कर रहे हैं ना, वो कोई अनलॉफुल बिजनेस तो नहीं कर रहे, वो अपने फॉरेन लॉ को फुलफिल कर रहे हैं, तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आप इन्हें अपने कंपनी में ऐड कर लो, उसके वजह से भले ही आपके लेयर्स तीन चार पांच दिखे, हमें कोई दिक्कत नहीं है, बट उसके अकेले के लेयर्स हम एडजस्ट करके लेंगे। अब अगर आप स्मार्टनेस करोगे और एबीसी इंक को यहां पे ऐड किया, अब एबीसी इंक के अंदर चार लेयर्स है, है ना, ये चार लेयर्स हमने एक्सेप्ट कर लिए, इसका मतलब ये नहीं कि आप बी लिमिट बी टू लिमिटेड के अंदर भी चार लेयर्स बना लो, नहीं, ये अलाउड नहीं है, क्योंकि बी टू लिमिटेड के ऊपर कंपनीज एक्ट अप्लाई होता है। एंड देयरफॉर अब आप उसको दो लेयर के बियॉन्ड, मतलब अब इसको बी टू के पास तो कोई भी ऑप्शन नहीं बचा, क्योंकि बी टू ने एक भी एक्विजिशन किया तो ए लिमिटेड के लिए वो थर्ड लेयर क्रिएट हो जाएगी जो लॉ अलाउड नहीं करता। तो only ABC Inc and Jin International, इन लोगों को ये एक्सेप्शन मिलेगा, और वो भी इसलिए मिल रहा है because these are companies incorporated outside India following foreign law. Okay, but rest other companies will have to follow the code. Next point, ये लेयर काउंट करते वक्त, ये लेयर काउंट करते वक्त अगर किसी लेयर में होली ओन्ड सब्सिडरीज है तो उसे आप लेयर ऑफ सब्सिडरी में काउंट नहीं करते। Let me give you example for that as well. ये थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन चीजें हम अच्छे से पढ़ेंगे।
A limited has two subsidiaries, B limited and C limited. Now the thing is, B limited and C limited are wholly owned subsidiaries, मतलब 100% of the shares are held by A limited. ठीक है, फिर B limited के अंदर और दो कंपनीज आते हैं और C limited के अंदर भी दो आते हैं, B1, B2, C1, C2, but they are not wholly owned subsidiaries. अब B1 के अंदर आप E लिमिटेड और F लिमिटेड को अक्वायर करना चाहते हो, can you do so? Can you do so? Is this allowed? E limited और F लिमिटेड? चलो बताओ, यस और नो कह दो। अलाउड करूं इसको? शुड आई अलाउड? नहीं, तुम बोलो, जैसा तुम बोलो। अब सर लेयर्स जब हम काउंट करेंगे तो लॉ कहता है होली ओन्ड सब्सिडरी वाली लेयर्स को हम काउंट नहीं करेंगे। तो this is going to be the first layer for A limited and this is going to be the second layer. As we are not going beyond second layer, इसको नहीं गिनते, not counted as layer. Why? Because the companies are wholly owned companies. मतलब it's literally the extension of us. Subsidiary company में क्या होता है? Partly owned by me, partly owned by someone else, तब वहां पर मैटर होता है, फिर वो लेयर्स में आएगा। अगर पूरे ही मैं ओन कर रहा हूं तो फिर उसको मेरे से अलग क्या कहना, तो वो तो मैं ही हूं, समझ लो। आगे बढ़ो, आगे देखो, तो क्योंकि ये दो लेयर के अंदर आ रहा है, there is no contravention in this. ये पूरी की पूरी चीजें CA Foundation में नहीं थी, ये अभी आपने CA Intermediate में यहां पर पढ़ा। ठीक है। Existing companies which already have more than two layers as on 20 September 2017 shall submit form CRL1 within 150 days of commencement of the rules and it cannot further increase its layers.
If reduces voluntarily then maximum layers it can have is the number of layers which, uh, you know after such reduction or two layers whichever is higher. ठीक है, बट धीरे धीरे मतलब बढ़ा तो नहीं सकते, कम भली करना है तो आप कर सकते हो। कॉन्ट्राविन करोगे तो ten thousand rupees and one thousand per day till the default continues का फाइन आपको लगेगा। अब ये बहुत पुराना लॉ हो गया, आज हम 2023 में बैठे हैं, तो 2017 का ये 150 डेज का लॉ अब आपके लिए बिल्कुल रिलेवेंट नहीं है। कहना ये लोग ये चाहते थे कि भाई कंपनीज एक्ट आया है 2013 में, 2014 से एप्लीकेबल हुआ, और 2017 में ये दो लेयर्स का लाइव लिमिट हमने लगाया। अब अगर आपके पास ऑलरेडी पांच पांच छह छह लेयर्स के सब्सिडरीज है तो आप एक काम करो, ये C R L T one form भरो और 150 दिन के अंदर हमको बता दो कि आपके कितने लेयर्स ऑफ सब्सिडरीज है, हम आपको कोई पेनल्टी नहीं लगाएंगे। वो 4 रहे, 5 रहे, 8 लेयर्स रहे, आप हमको बता दो। और अब ये रूल आने के बाद आप इसमें और एक लेयर ऐड नहीं कर पाओगे। तो लेट्स टेक एन एग्जांपल, जब ये लॉ बना 2017 में, मेरी ये कंपनी थी ए लिमिटेड, ए लिमिटेड के अंदर था बी और सी, बी के अंदर था डी और ई, इसके अंदर था एफ और जी, एच और आई, जे और के, एल और एम। ये मेरे पास, ये मेरा कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर था। अभी लॉ आया, लॉ ने क्या बोला कि मैं दो लेयर के ऊपर नहीं बना सकता, ये है मेरा फर्स्ट लेयर और ये है मेरा सेकेंड लेयर। लेकिन ये लॉ आने के ऑलरेडी पहले मेरे पास थर्ड लेयर भी था, मेरे पास फोर्थ लेयर भी था और मेरे पास फिफ्थ लेयर भी था। लॉ कहता है अब मैं 2017 के बाद जब ये अमेंडमेंट आ गया, अब मैं इसमें सिक्स्थ लेयर ऐड नहीं कर सकता। मतलब I can not go about and I can not do it like this. N और पी ऐड कर सकता हूं क्या? नहीं, ये एन और पी गलत हो जाएगा। अब लॉ आ चुका है, अब आप इसको ऐड नहीं कर सकते, ये पॉसिबल नहीं है। और सर अगर मैं रिड्यूस करना चाहूं तो आप रिड्यूस कर सकते हो। हो सकता है आप एल और एम को यहां पे ऐड कर दो, यहां पे एल और यहां पे एम, आपकी मर्जी ना, आप कहीं पे भी ऐड कर सकते हो। आप सब्सिडरी कंपनी हो, क्या सिर्फ शेयर्स ट्रांसफर करना है, है ना। तो आपने क्या किया, ये वाली एक लेयर मिटा दी। अब आपके मैक्सिमम लेयर्स कितने हो गए सर? 4। से फॉर एग्जाम्पल कुछ साल बाद आपने और चेंजेस कर दिए, क्या आपने जे यहां पे ऐड कर दिया और के यहां पे ऐड कर दिया, तो अब क्या हुआ, अब आप देख रहे हैं एक और लेयर आपकी कम हो गई। अब आपकी मैक्सिमम लेयर कितनी हो गई, 3।
से फॉर एग्जाम्पल आपने और अभी चेंजेस कर दिए, क्या आपने बी के अंडर, के के अंडर और सी के अंडर ये F L G H M I सारे बांट दिए। ध्यान से देखना मैं क्या कह रहा हूं। आपने क्या किया, बी के और सी के अंडर ये दो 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 करके बांट दिए। मैं आपको करके दिखाता हूं कैसे होगा, ठीक है। थोड़ा सा देखो, ये थोड़ी सी चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। देखो आपने बी के अंडर दो ऐड कर दिए, एक एफ और एक एल। आपने के के अंदर जी और एच ऐड कर दिया और सी के अंडर आपने एम और आई ऐड कर दिया। तो अब क्या मैं कह सकता हूं कि ये सारी लेयर सब खत्म हो गई? अब ये कंपनी में कितनी लेयर्स बची है सर? ये फर्स्ट और ये सेकंड। अब मैक्सिमम लेयर कितनी है आपकी? सेकंड। सर क्या आप अब इसके अंदर और एक्सटेंशन कर पाओगे? Answer is no, you will not be able to extend. एक बार आप कम करते जा रहे हो, you will not be able to extend. अब आपको जो खेलना है इसी में खेलना है, ठीक है। चलो, कम करते जा रहे हैं, बढ़ा नहीं सकते। फर्ज करो कि आपने ए लिमिटेड के अंदर ही ये सारे कंपनीज को इनकॉर्पोरेट कर लिया, F L D J E G H M I. ध्यान से देखना, अब आप देख रहे हो ये सारी कम, एफ ऊपर गया, एल गया, डी गया, जे गया, ई गया, जी एच एम आई सब चले गए। यानी मेरे पास कितने लेयर बची sir? Only one, second layer is gone. क्या मैं बाद में इसको और एक्सटेंड कर सकता हूं क्या? यस और नो। क्या मैं यहाँ पे सिर्फ एग्जांपल एल, एल नहीं हुआ था ना अभी तक, नहीं एल हो गया था, एक्स और वाई कर सकता हूँ क्या? कर लेता हूँ एक्स और वाई, ठीक है। और सब लोग को करना है, इंक्रीज कर सकते हैं क्या? यस नो, सब सबने बोलना है। यस एब्सोल्युटली कर। बाकी लोग भी बोलो रे, तुम लोग क्या शर्मा रहे हो क्या? वोट डालो ना, सही हो गलत हो जो भी हो, वोट तो डालो। हम्म, बोलो। Answer is yes, because second layer तो अलाउड है। वाई के नीचे अगर आप बोलोगे कि मैं जेड डालता हूं, then that will be not allowed. अब आप यहां पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा ये कहां से आया आंसर। कह रहा है कि अगर आप रिड्यूस करना चाहो आप रिड्यूस कर सकते हो, लेकिन जो मैक्सिमम लेयर्स आपकी रहेगी वो रहेगी number of layers after reduction और टू विचएवर इज हायर।
तो अगर आपकी पहले छह लेयर्स थी, आपने पांच कर दी, अब आपकी पांच मैक्सिमम हो गई। आपने पांच से चार कर दी, अब आपकी चार मैक्सिमम हो गई। चार की तीन हो गई, अब तीन मैक्सिमम हो गई। तीन की दो हो गई, दो मैक्सिमम हो गई। दो की अगर एक हो गई ना तो एक मैक्सिमम नहीं होगा, वापस से आप बढ़ाकर दो कर सकते हो, because every one is allowed to have two layers of subsidy. ये है इसका लॉजिक। अगर आपने हमारी बात नहीं मानी, दस हजार की fine plus one thousand per day till the default continues, ये आप पे एडिशनली लगता जाएगा। याद रखना, ये जो टू लेयर्स का मैंने आपको बताया ना, दो लेयर्स का सब पे एप्लीकेबल नहीं है। एक banking company, insurance company, government company और एक non banking financial corporation companies है ना, जिनकी असेट साइज 500 करोड़ होती है, उन लोगों के ऊपर ये लेयर्स ऑफ सब्सिडियरीज के रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगेंगे। इसका मतलब बैंक अगर है, H D F C bank, S B I, Punjab National Bank, Axis Bank, या अगर आप देखें S B I life insurance, L I C of India, life insurance corporation of India, Bajaj finance, Bajaj क्या है वो, बजाज इंश्योरेंस है ना, बजाज लाइफ इंश्योरेंस, जो भी है कंपनी, तो फ्यूचर जनरल लाइफ इंश्योरेंस, अगर कोई गवर्नमेंट कंपनी की बात करूं मैं, तो ऐसे केसेस में आप लोग जितने चाहे उतने लेयर्स ऑफ सब्सिडरीज लगा सकते हो। ये लेयर्स ऑफ सब्सिडरीज का लॉजिक आपके ऊपर एप्लीकेबल। इनफैक्ट अगर आप ऐसे एनबीएफसी हो जिसका 500 करोड़ से ज्यादा का यू नो असेट साइज है, आप भी जितने चाहे उतने सब्सिडरीज बना सकते हो, जितने चाहे उतने लेयर्स क्रिएट कर सकते हो। ये मैक्सिमम टू लेयर्स का रिस्ट्रिक्शन आप पे एप्लीकेबल नहीं है। ठीक है, देखो याद रहेगा सबको, बोलो। हम्म, तो ये बिग पे एप्लीकेबल, बिग्स पे एप्लीकेबल नहीं है। B I G S, bigs. तो any company other than bigs can have, can not have layer more than two. Any company other than bigs can not have layer of subsidiaries more than two. Bigs में आता है बैंकिंग, इंश्योरेंस, गवर्नमेंट एंड अब वो एनबीएफसी, सिस्टमैटिकली इंपॉर्टेंट एनबीएफसी, जिनको 500 करोड़ से ज्यादा है। बिग एनबीएफसी लिख सकते हो आप, तो बिग एनबीएफसी लिख सकते हो आप, बिग एनबीएफसी वो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तो बिग एनबीएफसी आप लिख देना, बिग एनबीएफसी में आते हैं बैंक, इंश्योरेंस, क्या जी से गवर्नमेंट और एनबीएफसी। एनबीएफसी सिस्टमैटिकली इंपॉर्टेंट, जेन्युइनली बड़े एनबीएफसी जिनका असेट साइज मिनिमम 500 करोड़ का होता है। ओके, चलो फिर एक स्टूडेंट से बात करेंगे, उसके बाद आपकी फेवरेट कंसेप्ट पढ़ेंगे, एसोसिएट कंपनी। कौन बात करना चाहेगा हैंड रेज कर देना भाई लोग। राजीव से कल बात हुई थी, अब वही एक बंदा है, बाकी लोग बात करने के लिए शर्मा रहे हैं, कुछ लाइब्रेरीज में होंगे आई एम श्योर, कोई बात नहीं। राजीव भाई
यस सर।
कैसा है भाई, अच्छी चल रही है पढ़ाई? कल सारे लेक्चर्स देखे? अब फिक्स हो गया है, अब कुछ और नहीं करना है, मैच वैच नहीं देखना है ना आज ये ने।
सर मैं तो देखते ही नहीं, तीन चार साल हो गए।
अरे रे रे रे, दुख दर्द पीड़ा तकलीफ समझ सकता है भाई, मेरे का मेरा भी बंद हो गया था, मतलब बंद ही हो गया है, मतलब मैं भी सिर्फ इंडिया पाकिस्तान रात देखता हूँ, वरना हम लोग नहीं देखते। मेरे भाई को बहुत शौक है बट मैं नहीं देखता। तो आप, आपने कहा था आप इंदौर से हो राइट कल? हाँ, आई रिमेम्बर। नाइस, अमेजिंग है भाई। क्या हाल है यार, मैंने सुना है बहुत कुछ खाने के लिए मिलता है यार तुम्हारे यहाँ।
मतलब सर, मतलब जो भी सर आते थे अभी जैसे ना मुंबई से आए थे, बीबी सर आए थे इंदौर।
अच्छा,
सर नाम सुना होगा आपने।
मैं मेरे को सुना ही नहीं आया कि।
सर मुंबई से आए थे ना सर, बीबी सर आए थे इंदौर से।
अच्छा अच्छा, ओके ओके ओके, हाँ हाँ ऑफ कोर्स सुना है यार, सबने सुना है, हाँ हाँ।
तो ये तो उनके मतलब क्लासेस उनकी भी लूंगा टैक्स के लिए।
अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं नहीं ठीक है। देखो यार आप लोग students can choose whatever you know, students are king ultimately. हम सब तो बेस्ट से बेस्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर ही रहे हैं। सही है। चलो खाने वाने का बताओ, खाने वाने का कुछ बताओ यार, क्या इतना तो तुम फेमस खाने के लिए हो रहा है मेरे को, मैंने जहाँ तक सुना है।
एक क्वेश्चन था। खाने के लिए तो है, मतलब ठीक है, खाने के तो सब दीवाने सर।
हाँ ना, वही तो दीवाने, मतलब मैंने सुना यार हर जगह तो पोहे से शुरू होता है इंदौरी, तो पता नहीं तो मिठाइयों के लिए फेमस है, खाओ गलियाँ है, मैंने सुना है बहुत सारी। अमेजिंग यार, अमेजिंग अमेजिंग, सही है। अरे वाह, बिल्कुल बिल्कुल आएंगे तो पक्का मिलेंगे भाई ना, चलेगा। Okay Rajiv bro, take care. Mridula से कल बात हुई थी क्या, याद नहीं आ रहा, देखते हैं।
हेलो आशु, कैसे हो भाई? सराफा बाजार छप्पन दुकान देखना पड़ेगा, अर्पित जाना पड़ेगा भाई। क्लीनलीनेस सिटी, वाह वाह वाह। मृदुला आपकी आवाज़ नहीं आ रही बेटा। हाय एटीडी कार्टून, मैं भी अच्छा हूँ आशुतोष, थैंक यू। ओहो मृदुला की आवाज़ नहीं आ रही, अमनदीप से बात कर लेते हैं। ग्रेट। तो आ, आप लोगों को अभी ऐसा बहुत लगने लगा हो क्या, ऐसा लग रहा है कि सर दो घंटे, धीरे धीरे हम लोग ना जब चार्ट्स वार्ट्स और बनेंगे, किताबों में हम चीज़ें और लिखेंगे ना, तो धीरे धीरे आपको पता नहीं चलेगा एक्चुअली कि कब दो घंटे हो गए। बट येस, थोड़ा सा फाउंडेशन के कंपैरिजन में ये ऑफकोर्स ज़्यादा ही होने वाला है, ये तो आप फिक्स समझ लेना। और रिफ्रेश करो क्या? हम्म, क्यों किसी का मैं फ़ोन ही नहीं उठा पा रहा हूँ ना, होता है ऐसा तो अपने उसमें भी होता था कि मेरे को आवाज़ नहीं आ रही, क्या मालूम। हेलो, हाय हर्षिका।
हेलो
हाँ ये कैसे हो बेटा?
सर, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो?
एकदम फर्स्ट क्लास, दुआ है आपकी। आप कहाँ से हो हर्षिका?
मैं झारखंड से हूँ।
अरे वाह वाह वाह, कल अपनी बात हुई थी क्या?
यस सर, वही थी, बहुत बात हो रही है।
हाँ झारखंड बोला ना तभी मेरे को समझ में आया कि अरे अपनी तो कल बात हुई थी। तो क्या हाल है, कैसा लग रहा है?
यस
दो दिन खतरनाक जा रहे होंगे ना?
सर। यस सर, बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा लग रहा है। सुबह आठ से लेके कितने बजे तक पढ़ते हो आप क्लास में back to back?
Sir back to back नहीं, मतलब मैं ना रिकॉर्डिंग देखती हूँ ज़्यादातर, आपकी लाइक करती हूँ।
Oh I am lucky, thank you so much, thank you so much. <laughs>
Yes sir.
तो आप मेरा वो स्मार्टनेस करते होगे ना वन पॉइंट फाइव वाला?
Yes sir.
अरे जब ना बच्चे नेक्स्ट लेवल है भाई, टाइम बचाने की बात देखो। और यहाँ पर भी अच्छा आप अकेले नहीं हो, ये, ये यूट्यूब वाले भी वही कर रहे हैं।
Yes sir, time बचा बचा लग।
लाइव बैच में हार्डली बच्चे हैं, बाकी रिकॉर्डिंग में सारे देखेंगे। बोले सर थोड़ा फास्ट हो जाता है ना, मतलब आपका ऐसा है कि दो घंटे तो नहीं बैठना है यार, दो घंटे को कुछ करके ना डेढ़ में खत्म करना है।
यस सर, बहुत।
सही है सही है, फिर समझ जाता है ना तुमको।
यस। हाँ सर, समझ आ रहा है।
चलो सही है, मतलब ऐसे कुछ नहीं होता ना कि कंसेप्ट मिस हो जा रही है, ऐसा कुछ नहीं होता ना।
No sir.
ग्रेट ग्रेट ग्रेट, चलो फिर as long as you guys are enjoying हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ भी करो अपने को रिजल्ट लाने का मतलब है, बस रिजल्ट चाहिए, है ना।
Yes sir.
सही है हर्षिका, चलो ठीक है फिर मिलते हैं।
Okay sir.
Yes, God bless you, thank you, bye bye.
Yes sir. Thank you sir.
नाइस। चलो अब थोड़ा सा एसोसिएट कंपनी, फिर क्या खत्म है, क्लास खत्म है, अठारह मिनट बचे, अठारह मिनट है ना। अभी तुमको मैं शाहरुख खान में हम्म भैया ये अठारह मिनट आपकी जिंदगी बदल देगी, तो ऐसा देख लो अठारह मिनट है, ठीक है। सुमित बोल रहा है रिकॉर्डिंग देखने से बैकलॉग लग जाता है, अच्छा लाइव में मजा आता है, आ हा हा, ये देखो, यस सुमित ऐसे ही होने वाला है अब तो। आ, नोट्स के बारे में सत्य सत्यनारायण सुबुद्धि बेटा, नोट्स ये जो मैंने आपको पढ़ा रहा हूँ जिनसे ये बुक्स अवेलेबल फॉर परचेज हो जाएंगे, काफ़ी जल्दी आपको मिलने लगेंगे। और एक पर्टिकुलर टाइप के नोट्स हम लोग अपलोड भी करेंगे जिनको आप एक्सेस कर सकते हो, but the access will only be virtual access will be possible, you won't be able to download it, that is there for security reasons. आप लोग देख रहे हैं हम लोग बहुत मेहनत करके बुक्स बनाते हैं और दूसरे दिन टेलीग्राम से सब मिल जाता है। तो यार अभी जो चीज़ है ना, ये हम अकेले नहीं है, सभी लोग अपनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए ये सब कर रहे हैं। आ, कुछ होते हैं ना लोग ऐसे जो डिस्ट्रक्टिव ही होते हैं, तो उनको बस कुछ भी करके मेहनत खराब करनी होती है, and that's why we are not giving it in PDF form, we are making it available and those who are interested they can purchase. Otherwise आप लोगों को जो मॉड्यूल मिलने वाला है वो मोर देन इनफ है, ज़बरदस्त मॉड्यूल है, आप उसको भी फॉलो कर सकते हो। हमारे हम जो पढ़ा रहे हैं और मॉड्यूल में जो है आपको सब कुछ सेम मिलेगा, ऐसा कोई मतलब ऐसा मैं नया syllabus कुछ लेकर नहीं आ रहा हूँ। हाँ थोड़ी चीज़ें यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा ही मिलेगी, कम नहीं मिलेगी, ठीक है। नोट्स मैं आपको अपलोड कर दूंगा आज, ठीक है। मेरी कितनी बुक्स मिलेगी सुमित भाई? बुक्स की अगर मैं बात करूं तो मैंने ये ये जो टेक्स्ट बुक है इसके दो पार्ट बनेंगे, ये जो जिससे मैं पढ़ा रहा हूँ टेक्स्ट बुक, एक रहेगा complete practice book with all the questions of RTPs, MTPs and PYQs। वो राइटिंग प्रैक्टिस के लिए काइंड ऑफ लाइक जो हम फाउंडेशन में नहीं ऑल इन वन करते थे, तो ऑल इन वन में कैसा होता कि सारे क्वेश्चंस एक जगह मिल जाते थे और हम बहुत अच्छे से उसको प्रैक्टिस कर लेते थे, और then we were like prepared for the exams कि अस्सी तो ठोक ठोक देंगे अपन, सत्तर तो ले आएंगे, साठ तो ले आएंगे। I think a lot of you might already have scored fifties and sixties. कितने बच्चे यहाँ बैठे होंगे सिक्सटीज, सेवेंटीज, फिफ्टीज वाले यहाँ मुझे पता है देख रहे हैं, वो एक उससे पॉसिबल होगा। अब आप देखते हो थर्टी मार्क्स के एमसीक्यू आते हैं, तो we need to practice MCQs as well. तो एक एमसीक्यू का बुकलेट अलग, तो दो टेक्स्ट बुक्स, एक प्रैक्टिस बुक और एक एमसीक्यू बुकलेट, ऐसे चार किताबें रेडी है। थोड़े दिन आपको थोड़े दिन बाद ये मिल जाएंगे इसी अपने Ekagrata dot co dot in के ऊपर, आप उसको परचेस कर पाएंगे। अब इसके अलावा कुछ और चीजें हैं जो वर्क इन प्रोग्रेस है, may take some time to complete. अगर वो हो जाती है कंप्लीट तो मैं आप लोगों के लिए लॉन्च कर दूंगा, वरना whatever I am giving right away is more than enough for you guys to score 80।
अब हमको इस बैच से भले ही ज्यादा टाइम लगे, मुझे पढ़ाने में ज्यादा एफर्ट्स लगे, मुझे जो करना पड़े मैं करूंगा, मुझे इस बैच से टॉपर्स चाहिए, रैंकर्स चाहिए। We want to score a rank. ये जेन्युइनली हम लेकर बैठे हैं कि भाई रैंक आए। और आप देख रहे होंगे हर एजुकेटर वो नोट्स में देख लो, हर एजुकेटर के आप कब से मुझसे पढ़ रहे हो, आपको पता है कि मैंने कभी ऐसे नोट्स से आपको नहीं पढ़ा, ये फैक्ट है। आप सभी लोग यहाँ जानते हैं मुझे, आप पहली बार नहीं देख रहे हो, आप लोग मुझे आप देख रहे हो हम कितनी कोशिश कर रहे हैं कि कुछ भी जो हम ना, we are not leaving any stone unturned. हम अपनी हर मुमकिन कोशिश करेंगे कि हम एआईआर ले आए। अब जब एजुकेटर जिद पे आ गए हो कि एआईआर लाना है, तो एक बात तो तय है कि हम हमारे एंड से कोई कमी नहीं होने देंगे। अब अगर आप भी जिद पकड़ लो कि मुझे एआईआर आना है मतलब आना है, यहाँ क्लास में बैठे हैं बहुत सारे लोग बैठे हैं, आर्यन ने बोल दिया मुझे एआईआर आना है, अमृता ने बोल दिया कुछ भी हो जाए, हर्षिका, अमनदीप, सर्विका, आर्यन, राजीव, मुस्कान, मृदुला, अगर इन लोगों ने सोच लिया मुझे एआईआर आना है, फिर अब इनको ना रोकने वाला यहां पर कोई पैदा नहीं हुआ। क्योंकि जब पढ़ाने वाला उस हिसाब से पढ़ा रहा है, जब पढ़ने वाला उस हिसाब से पढ़ रहा है, जब यूट्यूब पे बैठे बच्चे बोलते हैं मुझे एआईआर आना है मतलब आना है, अगर आप अपना जी जान लगाने तैयार हो, हम हमारा जी जान लगाने तैयार है। और जब हम मिल के जी जान लगाएंगे ना, मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, nothing is impossible. We can not only have one, we can have multiple AIRs from this batch. तो भाई our entire focus is upon quality. इसमें आपका तो पूरा भविष्य जुड़ा है ही जुड़ा, हमारा भी पूरा भविष्य इस बैच से जुड़ा हुआ है। अब आप डिसाइड करिए, आपको ऐसे किसी बैच का हिस्सा बनना है जो दृढ़ निश्चय करके बैठा है कि हम बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट्स लाएंगे, या किसी ऐसे बैच का जहां पर चल रही है सालों से सब कुछ हो रहा है, मतलब मजे से लोग कर रहे हैं, अपना आते हैं पढ़ा रहे हैं निकल जा रहे हैं। तो फिर चॉइस आपकी है। I don't want to demean anyone, but बहुत सारी जगहों पे ना वो जो जोश होता है ना वो लैकिंग होता है, वो जो चाह होती है ना वो लैकिंग होती है। अब आप डिसाइड करिए, मेरे को तो कुछ भी करके टॉपर्स लाने हैं बस, उस पर मेरा भी करियर डिपेंडेंट है। अब आप इसे सेल्फिश एटीट्यूड कर लो या मोटिवेशन कह लो, I don't care, मुझे रिजल्ट चाहिए। और मुझे पता है यहाँ बैठे क्लास में हर बच्चे को रिजल्ट चाहिए, वरना क्यों यहाँ पर बैठ के वो मेहनत करता है सुबह आठ से लेके शाम तक पांच बजे तक, के पीछे रीजन है, उसके बाद भी वो मेहनत कर रहा होता है। तो हम लाएंगे, मचाएंगे भाई, तुम टेंशन मत लो, मचाएंगे। हाँ, it is impossible without your support. तो अगर जब तक तुम्हारे दिल में आग नहीं लगेगी कुछ नहीं होगा।
एसोसिएट कंपनीज की बात करते हैं। Associate company in relation to other company means a company in which the other company has significant influence. Sir ये सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस बोलो तो कितना रहता, इतना, इतना या इतना? बेटा सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस का मतलब होता है control over at least 20% of the total voting power. Okay, तो significant influence but which is not a subsidiary and includes a joint venture. Sir joint venture बोले तो joint arrangement between parties having joint control of the arrangements. ठीक है, आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 23 या इंड एएस 28 में जो एसोसिएट कंपनी का डेफिनेशन दिया है वो डिफरेंट है, तो कृपया करके यहां के डेफिनेशन को वहां के डेफिनेशन से कंफ्यूज ना करें। कंपनीज एक्ट की डेफिनेशन आप कंपनीज में लिखेंगे और अकाउंटिंग और इंड एएस की डेफिनेशन, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और इंड एएस की डेफिनेशन आप वहां पर लिखेंगे। तो लेट्स नॉट गेट कंफ्यूज। तो अगर मैं एसोसिएट कंपनी के बारे में, और अब तो हमने सारे कंपनीज देख लिए, तो अगर मैं ये चार्ट बनाऊं तो आपको कोई प्रॉब्लम है? यहां पर मैं लिखता हूं परसेंटेज होल्डिंग और यहां पर लिखेंगे रिलेशंस। ठीक है, अगर एक कंपनी दूसरे कंपनी में जीरो जीरो पॉइंट जीरो जीरो से 19.99% होल्ड करती है, 20.00 से 50.00 तक होल्ड करती है और 50.01 से 100.00 तक होल्ड करती है। तो अगर आप लेस देन 20% पे हो then there is no relation. 20% से 50% associate and 50.01 more than one half से 100 तक होल्डिंग एंड सब। ये हम लोगों ने अभी आज देखा। ये सारे जो चार्ट्स टेबल्स मैं बना रहा हूं ये आपको अलग से और कहीं नहीं मिलेंगे। तो ये सारे जब मैं बनाता हूं चार्ट्स टेबल्स, ये आपको अपने साथ बुक में बनाने हैं और आपको जब आप खुद रिवाइज करते हो तो और ऐसे चार्ट्स और टेबल्स बनाने हैं। जितने ज्यादा चार्ट्स और टेबल्स बनेंगे उतना आपके लिए लॉ रिवाइज करना, ध्यान में रखना आसान होगा। समझ लेना मेरी बात। क्या आपको यस बनना ही बनना है बेटा? यस, ये हुई ना बात विकास, ये हुई ना बात आशुतोष, यस। चलो क्लियर है ये सब कुछ? हाँ, एक चीज और ध्यान में रख देना, अगर आप एक कंपनी दूसरे कंपनी के शेयर्स फिड्यूशरी कैपेसिटी में होल्ड कर रही है तो उसको 20% कैलकुलेट करने में इस्तेमाल नहीं किया जाता। फिड्यूशरी कैपेसिटी का मतलब है अगर आप किसी और के बिहाफ में शेयर्स होल्ड कर रहे हो तो उसे 20% काउंट करते वक्त नहीं पकड़ा जाता। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं, अगर ए लिमिटेड बी लिमिटेड के अंदर 40% शेयर होल्ड करे तो मैं कहता हूं ए लिमिटेड और बी लिमिटेड एसोसिएट कंपनीज है।
लेकिन अगर ए लिमिटेड 15% होल्ड करे तो मैं कहता हूं कि ए लिमिटेड और बी लिमिटेड में कोई रिश्ता नहीं है। अब ध्यान से देखना, अगर A limited directly B limited में 18% होल्ड करे, ओके, और फिड्यूशरी कैपेसिटी में, ध्यान से देखना, फिड्यूशरी कैपेसिटी में किसी और के बिहाफ में 10% होल्ड करे, व्हाट, और टोटल परसेंट हो गया 28। What is the relation between A and A limited and B limited? आपका आंसर होगा, बोलो, देखता हूं ना कितने लोग हैं, नो रिलेशन। सर क्यों? जबकि टोटल तो 28% हो रहा है, which is of course more than ten, uh, 20%, but ये जो 10% है ये फिड्यूशरी कैपेसिटी में है, किसी और के बिहाफ में आप होल्ड कर रहे हो, तो वो यहां पर काउंट नहीं होगा। और एसोसिएट कंपनी को काउंट करते वक्त हम लोग दो टाइप के शेयर कैपिटल लेते हैं, पहला equity share capital of course, और दूसरा convertible preference share capital. Why? Because आज नहीं तो कल ये convertible preference share capital equity shares में कन्वर्ट होने वाला है। ठीक है, जब हम एसोसिएट कंपनी का डेफिनेशन आगे पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए, बहुत सारी है चीजें, कल हम करेंगे और भी चीजें। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है इसमें जो हम पढ़ने वाले हैं। ये चैप्टर में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, और बेसिकली क्या होता है ना कि ये जो चीज़ें हम अभी पढ़ रहे हैं ये बेसिक चीज़ें हैं, मतलब ये ऐसी चीज़ें हैं जो हम लोगों ने फाउंडेशन में ऑलरेडी पढ़ रखी है, इसलिए भी आपको चीज़ें ईजी लग रही है। बट ठीक है ना, आपको डराने का तो इंटेंशन हमारा नहीं है, धीरे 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 अपन उसकी जो टफनेस है बढ़ाएंगे, है ना। तो डोंट वरी, हम लोग इसमें धीरे धीरे इंप्रूवमेंट और लाएंगे। फिलहाल आप में से कई बच्चों को ऐसा लग सकता है कि आ, सर ऐसा मतलब अभी तक ऐसा फील ऐसा लग रहा है सब कुछ तो जाना पहचाना है, सब कुछ देखा देखा सा है। तो मैं वही आपसे बार बार कहना चाहता हूँ, फाउंडेशन से इंटर के बीच में जब पढ़ाई स्टार्ट होने के बीच में गैप भी बहुत हो जाती है, तो एक बार ही दोबारा वो चीज़ रिवाइज कर लेने में कोई बुराई नहीं है। और दूसरी बात, हम अभी आज आपने देखा कैसे होल्डिंग सब्सिडरी में इससे पहले आपने लेयर्स ऑफ सब्सिडरीज के बारे में वो दो पॉइंट पढ़े थे क्या कभी, कि होली ओन्ड सब्सिडरी के लेयर्स को लेयर्स में नहीं गिना जाएगा।
अगर आप कंपनी इनकॉर्पोरेट आउटसाइड इंडिया को एक्वायर कर रहे हो और उसके अगर more than two layers already है according to the foreign law, तो हम उसके एक्विजिशन को आपको रोकेंगे नहीं और आप उसको एक्वायर करके रख पाएंगे। क्या आपको ये पता था कि 150 डेज के अंदर एक फॉर्म भरना था सी आर एल वन, और आपको पता था कि उसमें आपको इंटीमेट करना था कि आपके कितने लेयर्स ऑफ सब्सिडरीज है और आप बाद में वो लेयर्स को बढ़ा नहीं सकते, आप उनको कम कर सकते हो। जैसे जैसे आप कम करते जाओगे उतने आपके मैक्सिमम बचेंगे अप टू टू। अगर आप दो लेयर से भी कम कर देते हो तो आप वापस से बढ़ाकर दो लेयर तक आ सकते हो, बट दो से ऊपर आप नहीं जा पाओगे। ये सारी चीजें फाउंडेशन में नहीं थी। हमने अपने फाउंडेशन के नॉलेज को पहले रिवाइज किया और उसके बाद उसमें इंटरमीडिएट का एक नॉलेज डाल दिया। ऐसे बिट्स एंड पीसेस में एक बार जब हमारा चैप्टर वन और चैप्टर टू होगा ना, तो चैप्टर टू भी मैं पूरा नहीं बोल रहा हूँ, चैप्टर टू में भी थोड़ी थोड़ी चीजें हैं जो आपको ऑलरेडी आती है, बट बहुत सारी ऐसी चीजें जो नहीं है, मतलब न्यू है, न्यू। अब एक बार ये दो चैप्टर्स हो गए तो हमारा इतना स्ट्रांग और इतना प्रबल बेस बनेगा ना कि ऊपर के जितने भी चैप्टर्स है वो पानी कम चाय हो जाएंगे, क्योंकि हमारा बेस ही इतना स्ट्रांग रहेगा, हमारे कंसेप्ट्स में इतनी क्लैरिटी रहेगी, क्योंकि हम स्लो एंड स्टडी जा रहे हैं। And you all know slow and steady wins the race. बेटा ऐसे ऐसे स्ट्रेटजीज, बुक्स, नोट्स और चीजें लेकर हम तैयार हैं जो शायद हमने पहले कभी नहीं की थी और ना ही आगे कोई कर सकेगा। ना भूतो ना भविष्यति। That's why we have named ourself Ekagrata. Full concentration से पूरा दिल में ये बसा लिया है कि अब आप लोगों को एआईआर लाना है। प्लीज सपोर्ट करें, साथ दे। जितने भी मेरे दोस्त भाई बंधु ऑफलाइन मतलब बाद में रिकॉर्डेड मोड में देख रहे हैं, मुझे आपसे कोई मतलब दुख या दर्द या शिकायत नहीं है। बस एज लॉन्ग एज आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें और वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना नाम लिखकर बताएं। और हाँ, नाम कैसे लिखेंगे? सीए ऐड करके, वेरी गुड। नाम लिखकर बताएं कि sir I am watching your lectures and they are creating value for me. जब लाइव क्लास में बच्चे कमेंट करते हैं, उसका टेन परसेंट कमेंट भी, ये लाइव क्लास में बैठे यही बच्चे, यही चालीस बच्चे, अगर क्लास खत्म हो जाने के बाद मे बी बोलते हैं ना आज की क्लास चालू करने से पहले चलो कल की इस क्लास के नीचे सर के एक, एक अच्छा मैसेज छोड़ देते हैं। जैसे आप लोग वहां हैट्स डेडिकेट कर रहे हो, कहीं पे आप रिव्यूज दे रहे हो, एक कमेंट आपके उस हैट और रिव्यू से कम नहीं है, इनफैक्ट ज्यादा ही है। ये कमेंट्स, ये इंटरैक्शंस, ये लाइक, ये शेयर, ये सब कुछ यूट्यूब के एल्गोरिदम का एक हिस्सा बनता है। और जब आप एक लाइक करते हो, आप एक कमेंट करते हो, आप छोटा सा एक शेयर कर देते हो, इंस्टाग्राम पे एक स्टोरी डाल देते हो, यूट्यूब को समझ में आता है कि ये क्लास और जगह पे शेयर की जा सकती है, ये क्लास इंपॉर्टेंट है और ये क्लास और भी बच्चों तक पहुंचानी है।
आपका और हमारा ही बेनिफिट होगा, एक बड़ी टीम लेकर, एक बड़ी क्लास लेकर हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो मैं तहे दिल से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, please please show some love, show some love by liking, commenting and sharing this all our videos. ठीक है, thank you so much for joining in, God bless you all, lots and lots of love. मिलते रहेंगे। अगर आप इस बैच का हिस्सा बनना चाहते हो और ये पेड स्टूडेंट्स के लिस्ट में आना चाहते हो ताकि मैं आपसे बात कर सकूं, तो भाई अभी बच्चे कम हैं और मैं दिल खोल के बात कर रहा हूं, एक एक बार, दो दो बार, तीन तीन बार, मिस मत करना। All you have to do is go to Ekagrata dot co dot in. एक बार आपने ये वेबसाइट ओपन कर ली, इस वेबसाइट पे आपको हमारे सारे कोर्सेज मिलेंगे। ये वेबसाइट है, app store, play store, Google store, हर जगह का आपको यहाँ पर एक्सेस मिलेगा। हमारे इंटरमीडिएट फाउंडेशन के कोर्सेज आपको मिलेंगे। सबसे पहले आपको पॉपुलर कोर्सेज दिखेंगे, उसके बाद आपको फिल्टर करना है, रिसेंट कोर्सेज दिख जाएंगे, ऑल कोर्सेज देखो, बाकी उसमें सबको सारी चीज़ें समझ में आती है। कुछ और कोर्सेज हम लोगों ने ऐड की है, उसके बारे में आप लोग थोड़ा ध्यान रखना। अब हमने नाइन मंथ की भी कोर्सेज ऐड किए, because अब बच्चे बोल रहे थे कि सर आपका क्लास तो फोर थाउजेंड का था, अभी फाइव थाउजेंड का क्यों दिख रहा है? तो बेटा समझने की कोशिश करना, अगर आप फाइव थाउजेंड का क्लास देख रहे हो तो उसके पीछे रीजन ये है कि नाइन मंथ का वैलिडिटी हो गया है, समझ रहे हो आप? तो वैलिडिटी भी देखो। और जो बच्चे बाद में क्लासेस देख रहे हैं, रिकॉर्डेड देख रहे हैं, लेट देख रहे हैं, आप लोग देख रहे होंगे सर हमारे टाइम पे तो डिस्काउंट ही नहीं है, आठ हज़ार का दस हज़ार का क्लास दिख रहा है। तो बेटा ये जो ऑफर जिस वक्त रहता है वो आपको वेबसाइट पे दिख जाता है और वो रेट में आप परचेस कर सकते हैं। पुराने रेट्स देखकर कृपया करके आप टेंशन ना ले, जो अभी के रेट्स है वो आगे जाके बढ़ने ही वाले हैं, तो आज ही परचेस कर लीजिए। जो भी आपको अभी रेट्स दिख रहे हैं वेबसाइट पे वो लेटेस्ट रेट्स है और डिस्काउंट्स भी उसमें मिल रहे होंगे, आप लोग उसके लिए भी कनेक्ट कर सकते हैं। अलग से ऐसा कोई स्पेशल डिस्काउंट नहीं है, जो है सभी के लिए हम लोगों ने दिया है, बिकॉज बहुत सारे बच्चे अभी स्ट्रगल कर रहे थे। तो I think we have done our best by giving flat fifty percent off on all our classes for limited time only. Eleventh तक ये रहने वाला है, इलेवेंथ के बाद this fifty percent is not going to be there. Please understand, you need to decide and work upon your future ASAP. आप लोग आ, बोलते हैं ना, कंफ्यूजन में अपनी पूरी पढ़ाई नहीं छोड़ सकते। So that is it for today. सारे कोर्सेज है, इंडिविजुअल आप लेना चाहते हो, आप ग्रुप वन लेना चाहते हो, six months, nine months, individual six months, individual nine month, only group one, only group two, both groups, और सभी जगह पे एजुकेटर्स में भी ऑप्शन है, multiple educators. For example law में भी दो एजुकेटर्स है, एक मैं पढ़ाता हूँ और एक अभिषेक बंसल सर पढ़ाता है, दोनों ही हम बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, आपके पास दोनों के ऑप्शंस है। तो हर चीज नोटिस करके देखकर उसके बाद अपने मन के हिसाब से अपने दिल की सुनो और जहां कनेक्ट है उसके हिसाब से आप क्लासेस परचेस कर सकते हो।
और भी चीज़ें हैं यहाँ पर, अभी तो गैलरी में आपको हमारे अपकमिंग सारे ये है ना मिलते रहेंगे ब्राउचर्स, इसको भी आप चेकआउट कर सकते हो। कॉन्टैक्ट करना हो तो यहाँ पर आप गेट इन टच पे जा सकते हो, यहाँ पर हमारी email ID, mobile number, timing सब कुछ है। ऐप डाउनलोड करने का ऑप्शन है तो आप एंड्रॉयड, आईओएस और वेब पे भी देख सकते हैं। So that is it for today guys. Thank you so much for joining in. God bless you all. Lots and lots of love. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय Bharat. Signing off, C Adarsh Joshi. धन्यवाद, बहुत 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 धन्यवाद। और जो भी बच्चे लाइव आए, thank you so much for joining in this class live. Mridula, आपसे बात नहीं हो पा रही थी, आज मैं फिर से एक बार फोन कर देता हूं before ending this class for today. Mridula, क्या आपको मेरी आवाज आ रही है?
Hello sir,
Hi Mridula, good afternoon,
good afternoon sir.
कैसे हो
बहुत मस्त हो।
सर? आप तो बेटा, आप तो थके हुए लग रहे हो एकदम, ऐसे क्या हो गया?
नहीं नहीं, मैं सुबह से मतलब लेक्चर्स देख रही थी चार बजे से।
सुबह चा अच्छा, तो आप भी रिकॉर्डेड वाला गेम खेलते हो क्या?
सो नहीं, मैंने सिर्फ आपका मतलब लॉ का लाइव लिया है, बाकी सब रिकॉर्डेड ही है सब्जेक्ट।
अच्छा अच्छा, रिकॉर्डेड लिया है, अच्छा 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 अच्छा, आई अंडरस्टैंड।
लॉ का मतलब लाइव में मतलब बेटर होता है, टच में रहते हैं प्रोफेसर से हम।
टच में रहते हैं, बहुत सारे कंफ्यूजन आते हैं।
तो रिकॉर्डेड में कुछ समझ में नहीं आता है फिर बाद में।
करेक्ट।
फाउंडेशन में से किया था मैंने रिकॉर्डेड में।
हम्म, और उस उसमें एक और चीज़ होती है ना, आप अगर टीचर से समझ पूछ भी लेते हो कि सर ये वाला प्रॉब्लम आपने बताया था बट नहीं, अब टीचर को याद ही नहीं होता है कि वो कौन, बिकॉज हम लोग कोई घर से प्लानिंग करके तो आते नहीं है, जो मन में आया एग्जाम्पल बनाकर समझा देते हैं।
राइट। यस।
तो जैसे आज हमने कितने एग्जाम्पल देखे होल्डिंग सब्सिडरी के, कल आप अगर मुझे बोलोगे सर वो जो तीसरा एग्जाम्पल लिया तो मुझे कुछ याद नहीं रहेगा कि मेरा तीसरा एग्जाम्पल कौन सा था।
यस, इसीलिए मैंने मतलब अ, मतलब मेरा टाइमिंग से पूरा मतलब मैंने एडजस्ट कर लिया कि मेरे को लॉ का लाइव ही देखने का है ऐसा।
क्या बात है, so sweet of you, God bless you and I am honoured to have you in this class. मिल के मचाएंगे मृदुला, आग लगाएंगे और मस्त स्कोर करेंगे, है ना?
Thank you. Yes definitely.
रेगुलर आइए, पूरा दो घंटे आपको बैठना है, ठीक है?
Sir मेरा ना एक्चुअली थियोरी मुझे प्रॉपरली जमता नहीं है subject. I am more like a practical student.
hmm
मेरे को थियोरी सब्जेक्ट में काफी मतलब दिक्कत आती है, तो मेरा मतलब समझ में आता है पर याद नहीं रहता है कॉन्सेप्ट कभी कभी मुझे।
देख, तो लर्न करने के लिए तो वैसे भी अपने को स्ट्राइव नहीं करना है, बट हाँ आई एक्सेप्ट कि राइटिंग में साइड में आपको थोड़ा दिक्कत आ सकता है। तो आपको ना चार्ट्स एक चीज़ है, दूसरा चार्ट्स बनाने के लिए जब आप खुद पढ़ते हो ना चार्ट्स बनाने के लिए, तो वो ज़्यादा दिमाग में बेटर बनता है कि भाई इसका चार्ट कैसे बनाऊं, तो कंसेप्ट और ज़्यादा क्लियर होती है।
हम्म,
चार्ट्स बनाने के बाद अभी मैंने आपको जैसे कि बताया, आपको आई थिंक व्हाट्सएप पे मैंने बताया कि कुछ प्रैक्टिस बुक्स भी हम लॉन्च करेंगे। You can consider going for practice, कि जैसे अभी जैसे एक चैप्टर हो गया ना प्रिलिमिनरी, अब प्रिलिमिनरी रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस के आंसर्स आप दे सकते हो ना अभी से बिना देखे क्वेश्चंस देखने का, बिना आंसर देखे खुद से लिखने का, जो हम फाउंडेशन में आपको बोलता था, याद है कि अपने को अपने को कुछ भी करके राइटिंग प्रैक्टिस इंप्रूव करना है।
हम्म, हाँ, मतलब मेरा लॉ फाउंडेशन में भी मतलब बहुत वीक में थी, मैं वीक थी मैं फाउंडेशन में भी।
हम्म,
Somehow I managed to pass in law, but अभी मेरे को इंटर में ज्यादा स्कोर करना है।
हाँ, तो अभी देख, अभी आपको देख रहे हो, तो अभी जो फाउंडेशन का मैं बोल रहा हूँ अगर कोई चीज़, तो आपको याद आता है ना वो कि हाँ ये मैंने पढ़ा था।
हाँ।
तो ऐसा होता है क्या कि अरे हाँ स्मॉल कंपनी था लेकिन मुझे वो याद नहीं आया था कि क्या वो फोर करोड़ फोर्टी करोड़ में भूल गई थी, ऐसा हो रहा है?
हाँ।
हाँ, तो इसके लिए रिविजन्स आपको लगती है। लॉ में मल्टीपल रिविजन्स का एक आपको बैठा लेना पड़ेगा फिक्स। जैसे हम लोग क्या करेंगे ना, अभी जब टॉपिक खत्म होगा हम लोग टॉपिक का एंटायर टॉपिक का रिवीजन लेते हैं, राइट? वो रिवीजन लेक्चर्स आपको मल्टीपल टाइम्स देखने पड़ेंगे, तो वो जो लिमिट्स है, वो जो रूल्स है, छोटी छोटी जो प्रोविजंस है वो आपके दिमाग में घर कर जाएगी।
ओके।
तो आपको नंबर ऑफ रिविजन्स बढ़ानी पड़ेगी। अच्छा, बेस्ट रहेगा सेल्फ रिवीजन, क्योंकि वो धीरे धीरे आपको इतना स्ट्रांग बना देगी आपकी सेल्फ रिवीजन। मैं जब रिवाइज कराऊंगा ना तो मुझे तो सब आता है, टू बी वेरी फ्रैंक। क्या होगा, मैं बोलते बोलते होगा हाँ इसमें लिस्टेड कंपनी में ये है, तो आपको लगेगा हाँ इजी है सर, इजी है ये आपने बोला था, लेकिन क्या वो चीज आपको खुद से याद आ रही है?
यस। हाँ।
ये इंपॉर्टेंट है। मेरे बोलने के बाद याद आ रही है वो तो सबको याद आएगी, मेरे बोलने से पहले अगर याद आ रही है तो इसका मतलब वो आपको आती है।
अच्छा।
तो मल्टीपल टाइम रिवीजन करो ताकि मेरे बोलने से पहले आगे मैं क्या बोलने वाला हूं वो आपको याद आ जाए कि इस प्रोविजन में ये था, है ना।
ओके।
चलो, that is amazing Mridula, thank you so much, thank you, God bless you.
Thank you sir. Thank you.
या चलो, so that is it for today. Have fun, have lunch and be prepared for the next classes. God bless you all, lots of love. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन।